Hello everyone, welcome to GS by Dr. Vipan Goyal YouTube channel. So आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे प्रीवियस ईयर एमसीक्यूज UPPCS के सेट नंबर तीन आज हम डिस्कस करेंगे। आज सेट नंबर तीन है और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है डॉक्टर विपन गोयल, जैसा कि आप सबको पता है। और आज इस वीडियो में हम डिफरेंट डिफरेंट एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे और मजा आएगा आप लोगों को। और देखते हैं जी आगे। और आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप इन डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए वो है टेलीग्राम चैनल। यहाँ पे सारी क्लासेस, लेक्चर, पीडीएफ सब कुछ यहाँ पे शेयर कर दिया जाता है, तो आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी सारे डिफरेंट सोशल मीडिया हैंडल्स के जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएंगे। आप लोग जो है हर घर शिक्षा कैंपेन के अंतर्गत पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिसमें आपको मेरे पेड कोर्सेज मिलेंगे मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में, ओनली जस्ट फोर नाइनटी रुपीज में। आपको इसमें कोड लगाना है क्या, that is V I P four ninety nine. अगर ये कोड लगाते हैं तो चार सौ निन्यानवे रुपए में आपको मेरा कोर्स मिल जाएगा मात्र चार सौ निन्यानवे में एक साल की वैलिडिटी के साथ। ये कोर्सेज कौन से हैं? जीएस कोर्स है और टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स है। टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स में हमने chapter wise, topic wise MCQ discuss किए हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, और लास्ट ईयर मैंने एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बनाए थे UPPCS के, वो भी हैं यहाँ पे। इस साल भी मैं बनाऊंगा, वो भी इसी में ही आएंगे आपके। तो अच्छे से पढ़ें, तैयारी करें, मॉक टेस्ट भी है यहाँ पे आपके, ठीक है। बहुत सारी चीजें हैं यहाँ पे, आप पढ़ सकते हैं और सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगा आपको कोर्स एक साल की वैलिडिटी के साथ। जीएस कोर्स हमारा थियरी कोर्स है, एक टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग है वो यहाँ पे हमने समझा है। इन कोर्सेज के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएंगे। अदरवाइज आपको करना क्या है, StudyIQ ऐप और वेबसाइट डाउनलोड करनी है। जैसे आप StudyIQ ऐप और वेबसाइट डाउनलोड करेंगे तो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, बिल्कुल एंड में जाना और वहां पे नजर आएगा आपको डॉक्टर विपन गोयल कोर्सेज। जब डॉक्टर विपन गोयल कोर्सेज नजर आएगा ना तो ये सारे कोर्सेज आपको नजर आ जाएंगे। कोड लगाना वीआईपी फोर नाइनटी नाइन तो आपको कोर्स मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा, ठीक है। तो आप अपने कोर्स को परचेज करें, प्रेपरेशन को आगे बढ़ाएं और बस यही कहना है आपको। और चाहे आप यूट्यूब से पढ़ते हैं, चाहे आप जो है डेली क्लासेस से पढ़ते हैं, जहां से भी पढ़ते हैं, बस पढ़ें, अच्छे से पढ़ें। अगर आप कोर्स के साथ पढ़ना चाहते हैं तो ये कोड जरूर याद कर लेना, चार सौ निन्यानवे में आपको ये कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। तो देखिए जी हमारे स्क्रीन के ऊपर पहला क्वेश्चन क्या कहता है। Okay, fruit stored in the cold chamber exhibit long storage life because. देखिए एक सीधी सी बात है, जो हमारे ये कोल्ड स्टोर होते हैं, यहाँ पे सब्जियां, यहाँ पे फ्रूट्स वगैरह जो होते हैं, बहुत टाइम तक जो है इनकी स्टोरेज, I mean ये स्टोर करके रख लेते हैं लंबे समय तक। इसका रीजन क्या होता है, इसका रीजन क्या होता है देखते हैं। Exposure to sunlight is prevented, concentration of carbon dioxide in the environment is increased, rate of respiration is decreased, there is increase in the humidity. सीधी सी बात है, जब फ्रूट्स को कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है तो इसकी एक्टिविटी जो होगी, सांस लेने की एक्टिविटी वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। सीधी सी बात बताऊं, मतलब आ, ऐसी जब जैसे मुर्दे होते हैं जो ये पुलिस स्टेशन, पुलिस ऑफिसर वगैरह को मिल जाते हैं, पुलिस वालों को मिल जाते हैं, तो वो बंदे कोल्ड चैम्बर में डाल देते हैं ना, मूवीज में तो देखा ही होगा, उसमें डाल देते हैं, ठीक है। तो उनको सांस नहीं आ रही होती वहां पे, तभी उसको वहां पे डालते हैं। तो इसको ऐसे लिंक करके याद रहेगा, कॉन्सेप्ट पढ़ो ना पढ़ो वो आपकी मर्जी है। बाकी मैंने आपको बता दिया कि उसकी एक्टिविटी को कम करने के लिए, और वो एक्टिविटी क्या है, सांस की एक्टिविटी, ठीक है। तो it means fruits को कोल्ड चैम्बर्स में इसीलिए रखा जाता है ताकि जो उसका रेस्पिरेशन है वो क्या हो जाए, डिक्रीज हो जाए, यानी कि रेट ऑफ रेस्पिरेशन जो है उसका डिक्रीज हो जाए, श्वसन की दर जो है वो कम हो जाए। तो आंसर नंबर क्या बनेगा आपका, C is the correct answer. बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, इन्हीं क्वेश्चंस में हम निकालते हैं क्या फ्रूट की स्टडी को हम क्या कहते हैं, पोमोलॉजी। क्लियर। फ्रूट्स को पकने के लिए किस चीज की आवश्यकता होती है, Hormone is ethylene gas, ethylene gas की आवश्यकता होती है, इंपॉर्टेंट वन। रेस्पिरेशन की अगर मैं बात करता हूं, रेस्पिरेशन किस टाइप का प्रोसेस होता है, respiration is a catalytic process. Catalytic का मतलब क्या होता है, जैसे ग्लूकोज हमारी बॉडी में होती है, हम सांस लेते हैं तो वो ग्लूकोज टूट जाता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में, तो that means it it is a catalytic process. तो this is very important point. अच्छा, एक और क्वेश्चन आ गया दिमाग में, जो फ्रूट्स होते हैं वो क्या होते हैं? Fruits are ripened ovary, fruits are ripened ovary, ये भी क्वेश्चन पेपर में बहुत बार आता है। Fruits are ripened ovary, answer number C is the correct one. चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए जी, अगला क्वेश्चन बताइए फटाफट। Which muscle in the skin contract to make the hairs on our skin stand up straight, goosebump when we are cold or frightened? जब ठंड होती है, जो आपकी ये मांसपेशियां होती हैं ये सिकुड़ जाती हैं। जब हम ठंडे हो या जो है भयभीत हो, तो कौन सी मसल होती है कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी से जल्दी बताओ जी। अब आप एक चीज देखिए, काफी बच्चे जो आंसर लगा रहे हैं, देखो मैं एक चीज मैं बता दूं जी, अब आप एक चीज देखिए, जब हम स्किन की कहां गया स्किन, हाँ यहां पे जब हम स्किन की बात करते हैं ना, तो आपके दिमाग में पता क्या आंसर आया है, एपिडर्मिस, जो बच्चे लगा रहे हैं, क्योंकि एपिडर्मिस का मतलब क्या होता है, जो हमारी स्किन है उसकी outer layer is called epidermis, but यहां पे हम क्या कह रहे हैं, मसल। पॉइंट समझ आया? And that is arrector pili, that is called arrector pili, जो मतलब पिलाई मतलब लाइक फॉर एग्जांपल स्किन के अंदर भी इस तरीके की चीजें होती हैं ऐसे, ये गूज बम्प्स जिसे हम कहते हैं, जैसे हम हेयर्स होते हैं ना, हमारे हेयर्स ऐसे खड़े हो जाते हैं जब भी कुछ हमें अच्छा फील होता है, जब डर जाते हैं या फिर ठंड लगती है तो गूज बम्प्स आते हैं, तो हेयर्स अपने आप जो है अपने आप हिलने लग जाते हैं यहां से, तो that is called arrector pili. Answer number D is the correct answer. Yes हेयर फॉलिकल्स के साथ अटैच होते हैं, स्मॉल मसल्स होती हैं, ठीक है। ये अरेक्टर पिलाई छोटी छोटी मसल्स होती हैं जो हेयर्स के साथ आ, जो है कनेक्ट होती हैं। आंसर नंबर डी। यहां पे उसने आउटर लेयर नहीं पूछा, स्किन की आउटर लेयर नहीं पूछा, स्किन की आउटर लेयर होती है एपिडर्मिस। देखो मैं आपको मैं बता रहा हूं ना, आप लोगों को लगता बहुत इजी क्वेश्चन है कि ऐसे एग्जामिनर ने डाल दिया, बट ऐसे क्वेश्चन नहीं होते, इजी क्वेश्चन नहीं है। क्वेश्चन इजी भी है लेकिन समझना, समझ के हम टिक करें तो ज्यादा बेटर है। एपिडर्मिस आउटर लेयर होती है, ये याद रखना। अब बात करते हैं कोलाजन प्रोटीन की। कोलाजन प्रोटीन जो होता है हड्डियों में, बोन्स में सबसे ज्यादा देखने को हमें मिलता है। बोन्स की स्टडी को हम क्या कहते हैं? ऑस्टियोलॉजी। बोन्स को अच्छा करने के लिए कैल्शियम और फास्फोरस की जरूरत होती है, ये याद रखने वाला पार्ट है। So this is important one, calcium और phosphorus. Answer number D, arrector pili is the correct answer. ये जो देखिए ये ऐसे वाले अरेक्टर पिलाई। चलिए अगला आंसर बताओ फटाफट। ये तो सारे आंसर बता सकते हैं। ये क्वेश्चन तो हमने डेली क्लास में भी डिस्कस किया था, जो हमारी डेली क्लासेस होती हैं उसमें भी ये क्वेश्चन डिस्कस किया था। क्वेश्चन पढ़ो फटाफट। कौन सा कमीशन जो है सेंटर स्टेट रिलेशनशिप के लिए था? जी बताओ बताओ बताओ। देखो मैं एक चीज बताऊं आपको, क्वेश्चन को थोड़ा सा देख के पढ़ो और टिक करो, इसको पेपर की तरह अटेम्प्ट करो फटाफट, ठीक है। क्वेश्चन को खुद पढ़ो, मैं मैं तो बता ही दूंगा आप लोगों को। सेंटर स्टेट रिलेशनशिप को करने के लिए कौन सा कमीशन बैठा था? And that was the Sarkaria commission. Sarkaria commission बैठा है 1983 में। इसके अलावा एक कमीशन और था, Punchhi commission. Punchhi commission is for also for the centre state relationship, जो 2007 में बैठा था। जब हम सेंटर और स्टेट के रिलेशनशिप की बात करते हैं तो that means हम फेडरल स्ट्रक्चर की बात करते हैं। और हमारे भारत देश में सरकार जो है हमारा कैसा है? क्वासी फेडरल। क्वासी फेडरल का मतलब क्या होता है? हाफ फेडरल है, हाफ हाफ फेडरल है और हाफ क्या है? सेंटर है। फेडरल वर्ड का मतलब क्या होता है? फेडरल वर्ड का मतलब होता है जहां पे पावर्स जो है आपकी डिस्ट्रीब्यूट करी जाएं, डिवाइड करी जाएं, डिसेंट्रलाइज करी जाएं। पॉइंट समझ आया? That is that is the meaning of federal. But federal word is not written in anywhere in the constitution, मतलब फेडरल वर्ड कहीं पे भी संविधान में नहीं लिखा गया, ये याद रखना। और हम क्या हैं? Quasi federal. बट एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए जो मुझे अभी कमेंट सेक्शन में बताएंगे, हमारी सरकार जो है फेडरेशन है विद स्ट्रॉन्ग सेंटर। हमारे देश में फेडरेशन विद स्ट्रॉन्ग सेंटर है, क्लियर। ये जो बात है ये कौन से संविधान से ली गई है, ये आप मुझे क्वेश्चन बताएंगे कमेंट सेक्शन में। ये किस संविधान से वर्ड लिया गया है, that is federation with strong centre हमें किस संविधान से हमने लिया है, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मंडल कमीशन तो सबको पता है, 27% रिजर्वेशन की जहां पे बात करी गई थी ओबीसी क्लास के लिए, 1979 में जो है ये कमीशन आपका बैठा था 1979 में। उस टाइम पे सरकार किसकी थी? मोरारजी देसाई की।
मोरारजी देसाई प्राइम मिनिस्टर थे जनता पार्टी के, उस टाइम पे ये बात आई थी। लेकिन 27% कोटा लगाने की बात, जो लागू करने की बात, वो कब करी गई थी? 1992 में, जब आपके प्रधानमंत्री कौन थे? आ, कौन से प्रधानमंत्री थे 1992 में? जल्दी बताओ, 1992 में कौन से प्रधानमंत्री थे? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। Yes, VP Singh. VP Singh was the prime minister जब ये चीज लागू करी गई थी, मंडल कमीशन की रिकमेंडेशन को लागू किया गया था। This is the important one. अच्छा एक चीज बताओ, कोठारी कमीशन किसके लिए था? ये लैंग्वेज के लिए था, जिसमें इन्होंने थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला बताया था। What is the meaning of three language formula? Three language formula का मतलब ये है कि जहां पे जैसे वर्नैकुलर हम बात करते हैं, जैसे मैं पंजाब से हूं तो मुझे पंजाबी आती है, आप किसी डिफरेंट स्टेट से बिलोंग करते होंगे, जो आपको मातृभाषा है आपकी वो आती है, ठीक है। इसके अलावा English, Hindi and third is हमारी जो मातृभाषा है। तो that means ये थर्ड थ्री लैंग्वेज फॉर्मूला जो है कॉन्सेप्ट हमें किसने बताया था? That is the Kothari commission ने बताया था। नानावती कमीशन किस लिए था? गो, जो है गोधरा कांड हुआ था, गोधरा इंसिडेंट हुआ था 2002 में, तो वो नानावती कमीशन के अंतर्गत देखने को हमें मिला था। तो answer number B is the correct one, answer number B. चलिए अगला आंसर बताइए। यस, अगला आंसर बताइए फटाफट, जल्दी से जल्दी बताइए फटाफट answer. The narrow zone of contact between the lithosphere, lithosphere, atmosphere and hydrosphere. बताइए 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 फटाफट। आज जेन्युइनली मेरा जो गला है खराब है, तो बीच बीच में वैसे ऐसे नहीं आपको दिक्कत नहीं आएगी उस चीज से, थोड़ा बहुत मैं पानी पी रहा हूँ गरम गरम बीच बीच में इधर उधर होके, बट आपको ताकि लेक्चर भी पूरा एनर्जी के साथ और विदाउट एनी हेजिटेशन, खांसी वगैरह ये वो सर्दी वगैरह सी चीज़ों से ना कर पाऊँ, तो ये बीच में चीज़ें थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत <clears throat> लेता चला जा रहा हूँ। <laughs> चलिए जी बताइए फटाफट। The narrow zone of contact between the lithosphere, hydrosphere and atmosphere. देखिए लिथोस्फीयर का मतलब क्या होता है? जो अर्थ क्रस्ट का पार्ट है जहां पे हम रह रहे हैं। हाइड्रोस्फीयर पानी वाला पार्ट, एटमॉस्फेयर ऊपर गैस वाला पार्ट जो है। तो ये तीनों सिचुएशन में, ये तीनों सिचुएशन में हम उस चीज को क्या कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, बायोस्फीयर के नाम से जाना जाता है। तो आंसर नंबर क्या बनेगा? C is the correct answer, biosphere. Clear. Exosphere क्या होता है? जो आउटर स्पेस होती है। और ट्रोपोस्फियर जहां पे आपका वेदर का फिनोमिना, मौसम, ये बारिश, रेन और क्लाउड्स, नेचुरल फिनोमिनास, ये सब कुछ कहां पे हमें देखने को मिलते हैं? ट्रोपोस्फियर में। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा C, biosphere is the correct answer. यहां पे देखिए lithosphere earth, hydrosphere water, atmosphere is air and now it is called biosphere. ये यहां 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 पे कनेक्टेड है। चलिए अगला आंसर बताइए।
यस <clears throat> जी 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 बताइए फटाफट। बहुत बढ़िया। Under which schedule of the Indian Constitution is the list of official language found? हमारे भारत के संविधान में ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो हैं कहां पे मिलती हैं, कौन सी लिस्ट में हमें देखने को मिलती हैं? यस बताइए फटाफट, बताओ, बताइए बताइए फिर शाबाश जी। <clears throat> ये तो सबको आता होगा, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। यस, एट्थ, आठवीं अनुसूची में जब हमारा संविधान बना था तो अब कितनी थी? चौदह भाषाएं को मान्यता मिली हुई थी। अब कितनी टोटल हैं? अब बाईस भाषाओं को मान्यता मिली है। लास्ट में चार भाषाएं ऐड करी गई थी और वो कौन सी थी? बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। चार भाषाएं ऐड करी गई थी और ये चार भाषाएं जो हैं नाइनटी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 2003 द्वारा जो है इसको ऐड किया गया था। तो this is again very very important part. Clear? Answer number D. और, और दिमाग में क्या आता है? चौदह बाईस, हाँ एक चीज और बता देता हूं, साहित्य अकादमी अवार्ड, साहित्य अकादमी अवार्ड जो है वो चौबीस भाषाओं में दिया जाता है। बाईस ऑफिशियल भाषाएं होती हैं, एक होता है इंग्लिश, एक होता है राजस्थानी। तो ये आपको दो भाषाएं ऐड करी जाती हैं और दैट इज द चौबीस भाषाएं। एक चीज आपको मैं बता दूं, इंग्लिश हमारे भारत देश के ऑफिशियल लैंग्वेज यानी कि एट्थ शेड्यूल में नहीं गिवन है, बट कभी भी कोई भी स्टेट जो है इंग्लिश को अपनी ऑफिशियल भाषा बना सकता है, ये भी आपको याद रखना। जैसे कि फॉर एग्जांपल नागालैंड, नागालैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज कौन सी है? आपकी इंग्लिश है, याद रखने वाला पार्ट है। बाकी ये जो स्केड्यूल है वो क्या है? नाइन्थ स्केड्यूल किसके बारे में बात करता है? लैंड रिफॉर्म के बारे में बात करता है। Land reform first amendment act 1951 जो हमने ऐड किया था। सेवंथ स्केड्यूल की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे लिस्ट की बात आती है, जो हमने बात करी थी ना, पावर्स डिवाइडेड, डिसेंट्रलाइजेशन, डिवीजन, वो सब चीजें, सेंटर स्टेट कंकरेंट लिस्ट की बात यहां पे देखने को मिलती है। सिक्स स्केड्यूल में स्केड्यूल्ड एरिया की एडमिनिस्ट्रेशन की बात आ रही है, जो अनुसूचित एरिया होते हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात आती है, जिसमें चार स्टेट्स हैं आपकी, असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम, चार स्टेट्स की बात आती है। इन चार स्टेट्स को अलावा, इन चार स्टेट्स के अलावा स्केड्यूल्ड एरिया की अगर हम बात करते हैं तो वो आती है पांचवें स्केड्यूल में, ये आपको याद रखना है। पॉइंट समझ आया? अगर हम असम, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम चार स्टेट की एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात करते हैं, क्योंकि ये चार स्टेट स्केड्यूल्ड एरिया हैं तो छठे में आएगा। अगर इनके चार स्टेट्स के अलावा स्केड्यूल्ड एरिया की एडमिनिस्ट्रेशन की बात करी जाए तो वो आपकी आती है पांचवें स्केड्यूल में। तो ये आपको पॉइंट याद रखने हैं। Clear? Answer number D is the correct answer. चलिए जी अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए फटाफट।
यस, कथकली जो है हमारा क्लासिकल डांस फॉर्म है जी। ये कौन सी स्टेट का क्लासिकल डांस फॉर्म है? देखिए क्लासिकल डांस फॉर्म की अगर मैं बात करता हूं, नॉर्थ इंडिया से स्टार्ट करते हैं। नॉर्थ इंडिया का क्लासिकल डांस फॉर्म है कथक, ठीक है। फिर आ जाओ ईस्ट में, असम में आ जाओ, असम में है सतरिया। मणिपुर में आ जाओ, मणिपुरी। कितने हो गए ये टोटल? तीन हो गए, ठीक है। अब आ जाओ उड़ीसा में, उड़ीसा में है उड़ीसी, चार, एक दो तीन चार हो गए। आंध्र प्रदेश में आ जाओ, ये आपका एक सेकंड, ये हमने क्या पढ़ा है कथकली ना। आंध्र प्रदेश में बात करता हूं तो कुचिपुड़ी, ठीक है। तमिलनाडु की बात करते हैं तो भारतनाट्यम, ये क्लासिकल डांस फॉर्म की बात करता हूं जो हजारों सालों से चलते चले जा रहे हैं। केरल की बात करें तो कथकली एक हो गया और मोहिनीअट्टम, ये हमारे क्लासिकल डांस फॉर्म है आठ। तो कितने हो गए जी? One two three four five six seven eight. तो आठ टोटल हमारे क्लासिकल डांस फॉर्म है जो आपको याद करने हैं। तो पेपर में क्वेश्चन में यह भी पूछा जा सकता है इनमें से क्लासिकल डांस कौन सा है कौन सा नहीं है। या आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग में लगा के पूछ सकते हैं कि क्लासिकल डांस और दूसरी स्टेट, तब भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। मैं हमेशा आप लोगों को एक चीज बताता हूं कि जो हम सीधा सीधा क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं वो सीधे सीधे क्वेश्चन कभी भी एग्जाम में नहीं आते। आपको कथकली से डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन कैसे बनाए जा सकते हैं वो मैंने आपको बताया है, वहीं से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तरीका मैंने आपको बता दिया, आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग में लगा के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, क्लियर। आपको ये पूछ सकते हैं कि इनमें से क्लासिकल डांस कौन सा नहीं है। तो इन चीजों के ऊपर ज्यादा ध्यान दीजिए रेदर देन कि हमने ये क्वेश्चन है और इसका आंसर ये है और टिक करके निकल रहे हैं। वो ठीक है, क्वेश्चन पढ़ो, समझो, सारी चीजें करो, लेकिन जो ये चीजें हमने ये वाली पढ़ी है ना, ये चीजें भी आपको याद रखनी है। अगर ये साइड वाली नॉलेज आप लोगे ना तो जाके आपकी प्रेपरेशन अच्छी होगी और चीजें आप पकड़ पाएंगे ज्यादा। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? ध्यान रखना इस चीज का। तो ये हो गया जी। लेकिन इसके अलावा भी पेपर में मैंने बहुत सारे डांस फॉर्म देखे हैं जो कि आपके जो फोक डांस फॉर्म है, जैसे कि अगर मैं बात करता हूं रॉफ, पेपर में पेपर में बहुत बार आया है रॉफ, जम्मू कश्मीर का है, ठीक है। और कौन सा पूछा गया है? बिहू पूछा गया है पेपर में बहुत ज्यादा, असम में है। और जक्षगन पूछा गया है पेपर में बहुत ज्यादा, जक्षगन कर्नाटका में है। लावनी डांस पेपर में बहुत पूछा गया है, लावनी महाराष्ट्र में है। और भांगड़ा गिद्दा पंजाब में है, और गढ़वा गुजरात में। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। घूमर राजस्थान, ठीक है। बाकी जो भी आप स्टेट से बिलोंग करते हैं, जो भी आपके डांस फॉर्म है, अगेन कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि क्या है।
चलिए जी अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए। शाबाश, क्वेश्चन को पढ़ो पहले, खुद से पढ़ा करो, थोड़ा सा दिमाग लगाया करो पहले question. Yes, who established the Khalsa order meaning the pure in Sikhism? Word का मतलब क्या है? <clears throat> वर्ड का मतलब क्या है? खालस, खालसा, द प्योर। सिख धर्म में जब आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा गुरुद्वारा के अंतर्गत, जो कि पगड़ी तो सबके होती है सरदार में, सिख धर्म में सरदारों के पास मैक्सिमम, ठीक है, और जिन्होंने पगड़ी बांधी होती है, ठीक है, और उनके शॉर्ट पैंट पहनी होती है, और एक ऐसे यहां से एक तलवार या चाकू ऐसे लटका होता है यहां से, ठीक है। तो वो एक्चुअली क्या होता है, गुरु गोबिंद सिंह जी ने एक प्रथा चलाई थी जो सिखों के दसवें सिख गुरु हैं। तो पहले तो आंसर टिक करो इसका, गुरु गोबिंद सिंह जी जो सिखों के दसवें सिख गुरु हैं, टेंथ सिख गुरु, और इन्होंने आनंदपुर साहिब में पांच लोगों को अमृत पिलाया था। अमृत पिलाने का मतलब यह है जिनको वो पानी, वो लिक्विड, वो अमृत जो जीवन दान है, या आप ऐसे कह लीजिए जिसको पी के बंदा प्योर हो जाता है, शुद्ध हो जाता है, खालिस हो जाता है, उसको खालसा का रूप दिया था। और उनको जब ये पांच चीजें पी लेगा, पांच चीजों का मिश्रण अमृत, सॉरी पांच, जब ये जो है अमृत पी लेगा तो उसको पांच चीजें अपने पास हमेशा रखनी पड़ेंगी। वो पांच चीजें हैं कौन सी? दैट इज द केश, बाल जिसे हम कहते हैं, कड़ा जो कि आपका ये ये होता है, और कॉम, ठीक है, केश हो गया, कड़ा हो गया, कॉम हो गया, और कौन से हैं, और कछहरा जिसे हाफ पैंट कहते हैं, और क्या रह गया, केश, कड़ा, किरपान, किरपान, ठीक है। तो पांच चीजें आपको पहननी पड़ेंगी। तो answer number B is the correct answer, answer number B. Guru Gobind Singh ji की अगर मैं बात करता हूं तो ये औरंगजेब के टाइम के समकालीन हैं, कॉन्टेम्परेरी हैं। तो गुरु गुरु गोबिंद सिंह जी ने जफरनामा लिखा था। जफरनामा लिख के किसको भेजा था? औरंगजेब को भेजा था, याद रखना। गुरु नानक देव जी सिखों के फर्स्ट सिख गुरु हैं जिन्होंने सिख धर्म की स्थापना करी थी, गुरु नानक देव जी। और इनके समकालीन कौन थे? बाबर। बाबर इनके समकालीन थे, इब्राहिम लोदी वगैरह। गुरु अंगद देव जी सिखों के दूसरे सिख गुरु हैं। देखिए गुरु नानक देव जी ने लंगर प्रथा स्टार्ट करी थी, जो गुरुद्वारा वगैरह में हम सब लंगर करते हैं, उसको इंस्टीट्यूशनल वे में गुरु अंगद देव जी ने किया था। जैसे पंजाबी भाषा है, पंजाबी लैंग्वेज है, इसकी जो स्क्रिप्ट है वो है गुरुमुखी।
उसकी स्क्रिप्ट क्या है? गुरुमुखी। तो वो गुरुमुखी स्क्रिप्ट जो है वो गुरु अंगद देव जी की दी गई है। गुरु अर्जन देव जी ये पांचवें सिख गुरु हैं और इनको मारा गया था, इनको शहादत मिली थी। मारा गया था किसके द्वारा? जहांगीर द्वारा, क्योंकि जो इनका बेटा था खुर्रम, खुसरो, जो इनका बेटा था खुर्रम, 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 वो भाग के चला गया था आ, किसके पास? गुरु अर्जन देव जी की शरण में चला गया था। तो इसको लगा जहांगीर को कि ये भड़का रहे हैं, इसीलिए इनको मार दिया गया था। पॉइंट समझ आया? तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो answer number B is the correct answer. चलिए जी अगला आंसर बताइए। <clears throat> अगला बताइए जी, शाबाश। एक को एक बच्चे ने आ, हम्म एक बच्चे ने इसमें कमेंट सेक्शन में एक क्वेश्चन लिखा है। वो क्वेश्चन ये है, एक मिनट मुझे पढ़ लेने दो। आ, हाँ, एक बच्चे ने लिखा है हिंद की चादर। हिंद की चादर हम नौवें सिख गुरु को कहते हैं, गुरु गोबिंद सिंह जी के पिताजी को कहते हैं, and that is the Guru Tegh Bahadur ji. उनको याद रखना ये पॉइंट, ठीक है। नहीं बफरिंग नहीं हो रहा, वो कमेंट सेक्शन फटाफट फटाफट ऊपर चले जा रहे हैं, तो इसीलिए वो थोड़ा सा लग रहा था मुझे, क्योंकि कमेंट सेक्शन में फटाफट आगे आगे जा रहा है ना, तो इस कारण। चलिए जी आगे देखते हैं। The first honey testing laboratory जो है वो आपकी गुजरात में कौन से डिस्ट्रिक्ट में, कौन से जिले में स्टार्ट करी गई थी? तो वो स्टार्ट करी गई थी आनंद में। Answer number C, answer number C is the correct one. अब बात करते हैं हनी के ऊपर। हनी में सबसे ज्यादा शुगर कौन सी होती है? फ्रक्टोज। क्लियर, याद रखना, फ्रक्टोज जो है सबसे स्वीटेस्ट शुगर है, नेचुरली सबसे स्वीटेस्ट शुगर, और इसको फ्रूट शुगर के नाम से भी जानते हैं। हनी की बात करते हैं तो आ, इसके लिए जो कल्चर होता है हनी बीज की प्रोडक्शन के लिए, एपीकल्चर उसे हम कहते हैं। अहमदाबाद पूरी की पूरी वर्ल्ड हेरिटेज सिटी है। सूरत जिसे हम डायमंड सिटी के नाम से जानते हैं, डायमंड नेचुरल नेचुरल कार्बन का जो है आपका सब्सटेंस है, और डायमंड शाइन करता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण। डायमंड सिटी तो ये है, सूरत है, लेकिन डायमंड माइंस कहाँ पे हैं? वो है पन्ना माइंस। पन्ना माइंस कहाँ पे है? एमपी में। एमपी में फॉरेस्ट एरिया सबसे ज्यादा है, परसेंटेज वाइज मिजोरम में ज्यादा है। पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व, बारहवां बायोस्फीयर रिजर्व बना हमारा, जो कि मध्य प्रदेश में है, man and biosphere programme of UNESCO के। क्लियर, यूनेस्को का जो मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम है उसके अंतर्गत बारहवां बायोस्फीयर रिजर्व वो बना था, याद रखना। सूरत विभाजन बच्चे कमेंट सेक्शन में लिख रहे थे 1907 में हुआ था। 1907 में मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट डिवाइड हो गए थे नरम दल और गरम दल वाले लोग। पॉइंट समझ आया? Answer number C, that is Anand. चलिए अगला आंसर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, बहुत बढ़िया। अब गुजरात के ऊपर तो मैं बहुत सारी चीजें बता सकता हूं, गिर नेशनल पार्क है, ब्लैक बक है, गल्फ ऑफ कच्छ है, वनसदा है, मरीन है, ये सारे पॉइंट्स हम बता सकते हैं। बट ठीक है, क्वेश्चन को थोड़ा सा दायरे में भी रखना होता है, ठीक है। यस, आगे बताइए। <clears throat> Boiling point of water in Fahrenheit is, देखिए इसका फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा। वो फॉर्मूला क्या है? सी बाय हंड्रेड, जो मैं याद करके रखता हूं हमेशा, आपको भी बताता हूं, F minus thirty two upon one eighty is equal to K minus two seventy three point one five upon hundred. ये फॉर्मूला याद रखिए। इसमें सी सेल्सियस है, एफ फारेनहाइट है, के केल्विन है। तो क्वेश्चन क्या पूछा उसने हमें? फारेनहाइट में पूछा। हमें पता है कि पानी का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ये सबको पता है, ठीक है। तो इसका मतलब हमें सेंटीग्रेड की वैल्यू पता है, फारेनहाइट की निकालनी है, तो हम दोनों को इक्वल कर देंगे। तो मतलब 100 by hundred is equal to F minus thirty two upon one eighty, ऐसे गया। सो ये बन गया वन, ये गया इधर, और F is equal to one eighty plus thirty two हो जाएगा, तो बन गया दो सौ बारह। तो इसका आंसर क्या बनेगा? C is the correct answer. ऐसे क्वेश्चन को निकालना है ये, क्लियर। अगर आपसे पेपर में पूछ लिया कि फारेनहाइट ना बता के आप मुझे केल्विन में बता दो, तो केल्विन में कितना हो जाएगा? ये कितना हो जाएगा? ये हो, एक मिनट, हंड्रेड बाय हंड्रेड लिख ही देते हैं ताकि गड़बड़ ना हो, K minus two seventy three point one five upon hundred, clear. Hundred से हंड्रेड गया तो ये बन जाएगा K is equal to three seventy three point one five. तो ये केल्विन में वैल्यू बन जाएगी पानी के जो है बॉइलिंग पॉइंट की। तो इस तरीके से पेपर में कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर के ऊपर केल्विन में पूछा जा सकता है, 37 डिग्री नॉर्मल सेंटीग्रेड में टेम्परेचर होता है। फारेनहाइट निकालो, केल्विन निकालो, पूछा जा सकता है। वाटर की डेंसिटी 4 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर मैक्सिमम होती है, तो आपको फारेनहाइट और केल्विन में पूछी जा सकती है। तो ये सारे तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं पेपर में किसी भी तरीके से, क्लियर। एक चीज आपको और बताना, सेल्सियस और फारेनहाइट जो बराबर होते हैं वो आपका माइनस फोर्टी डिग्री के ऊपर बराबर हो जाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। और जब हम इसकी थर्मोमीटर की बात कर रहे हैं, टेम्परेचर की बात कर रहे हैं, तो जो हमारा थर्मोमीटर होता है उसके अंतर्गत जो होता है लिक्विड कौन सा होता है? That is mercury. क्या होता है? मरकरी। मरकरी की consumption, mercury is H G. Mercury की और कौन सी होती है? सिनाबार। मरकरी की कंजम्पशन से कौन सी डिजीज हो जाती है? That is Minamata disease, Minamata disease, clear. और मरकरी हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। लिक्विड होता है mercury, liquid is at room temperature, और रूम टेम्परेचर वैसे कितना होता है पता है आपको? 25 डिग्री सेंटीग्रेड। अगर मैं बात करूं कि लिक्विड एट रूम टेम्परेचर, लेकिन मरकरी का फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है? Minus thirty nine degree centigrade, clear. लेकिन अगर मुझे माइनस साठ मापना हो, माइनस सत्तर मापना हो, माइनस अस्सी मापना हो, तो मैं क्या करूंगा? मरकरी की जगह के ऊपर हम कौन सा थर्मोमीटर यूज करेंगे? अल्कोहल थर्मोमीटर यूज करेंगे, ये याद रखना, आंसर नंबर सी। तो काफी बच्चे ये कह रहे होंगे सर भावनाओं में बह गए और बहुत सारी चीजें बता दी, हो जाती हैं मैराथन क्लासेस में, डेली क्लासेस में भी हो जाती हैं ऐसी चीजें जी। गोल्डीलॉक जोन जो है आपका क्या है? What is Goldilocks zone? Yes बताइए, गोल्डीलॉक जोन जो है वो क्या है? शाबाश, जल्दी जल्दी बताओ, बताइए बताइए। बढ़िया बढ़िया बढ़िया। गोल्डीलॉक जोन वो होता है, दिखाता हूं ऑप्शन, जैसे धरती है, इसके ऊपर वाटर वाली कंडीशन देखने को हमें मिलती है, टेम्परेचर ना तो ठंडा है ना तो गर्म है, मतलब ठीक है, रहने के लिए अनुकूल है, और लिक्विड वाटर की प्रेजेंस। तो ये कंडीशन अगर मिल रही है उसको हम क्या कहते हैं? उस जगह के ऊपर गोल्डीलॉक जोन है। And that zone is called the area which is in precise reason to inhabit life, यानी कि जहां पे हम रह सकते हैं उसे हम गोल्डीलॉक जोन के नाम से जानते हैं। यस, <clears throat> बढ़िया बढ़िया बढ़िया, शाबाश। बताइए बताइए अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा मेंबर नहीं है जीसीसी का? जीसीसी का मेंबर कौन नहीं है? गल्फ कॉपरेशन काउंसिल का जो मेंबर है इनमें से कौन सा नहीं है? जल्दी से जल्दी बताइए। जीसीसी की अगर मैं बात करता हूं, रियाद सऊदी अरेबिया इसके हेडक्वार्टर हैं। रियाद सऊदी अरेबिया जो हैं इसके हेडक्वार्टर हैं। किसके हेडक्वार्टर हैं? दैट इज जीसीसी के। पॉइंट समझ आ गया, जीसीसी के हेडक्वार्टर हैं। तो इनमें से कौन सा जो है मेंबर नेशन नहीं है जीसीसी का? देखते हैं। यहां पे ये जीसीसी कंट्रीज हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं सऊदी अरेबिया रियाद, तो इसका मेन हेडक्वार्टर है। एक तो ये हो गया, कुवैत दो, कतर तीन, बहरीन चार, ओमान पांच, यूएई छह। तो ये छह कंट्रीज हैं जो कि जीसीसी का पार्ट बनती हैं। ये छह कंट्रीज जो हैं जीसीसी का पार्ट बनती हैं। अगर मैं इन छह कंट्रीज के साथ यानी कि गल्फ कॉपरेशन काउंसिल के साथ ईरान भी डाल दूं और इराक भी डाल दूं, यानी कि टोटल आठ हो जाती हैं, तो ये पर्शियन गल्फ का पार्ट बन जाते हैं। तो अगर छह कंट्री जीसीसी की और ईरान इराक मिल जाएं तो पर्शियन गल्फ बन जाता है। ये याद रखना, पेपर में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। पॉइंट समझ आया? तो ये इसका आंसर क्या बनेगा आपका, Iran is the correct answer, answer number A. और ईरान में वर्ल्ड वाइड सबसे ज्यादा सैफरन उगाई जाती है, केसर, जैसे कि इंडिया में जम्मू कश्मीर और जीआई टैग भी है वहां पे। और सैफरन को हमेशा हाईलैंड्स में उगाया जाता है। हाईलैंड्स का मतलब पता क्या है? यानी कि उच्च बड़ी बड़ी उसमें लैंड में, मतलब उच्च लैंड में उगाया जाता है। और उस हाईलैंड्स को हम क्या कहते हैं? करेवाज कहा जाता है। ये क्वेश्चन पेपर में बहुत आता है यार, ये वाला करेवाज वाला, पढ़ लेना अच्छे से। आंसर नंबर ए। चलो अगला आंसर बताओ, बढ़िया बताइए जी। Which article of the Constitution of India states that all the authorities, civil or judicial, one sec, one sec, one sec, पढ़िए इतना आंसर पढ़िए। एक चीज, एक मिनट रुकिए, तब आप आप तब तक आंसर दीजिए जी, बताइए बताइए। All authorities civil and judicial in the territories of India shall act in the aid of the Supreme Court. मतलब क्या हो गया कि जितनी भी अथॉरिटीज हैं वो एक्ट करेंगी in the aid of Supreme Court, मतलब उसकी सहायता कर, काम करने में मदद करेंगी। ये कौन है, जल्दी से जल्दी बताइए कौन सा आर्टिकल नंबर ये देखने को मिलता है। And that article number is 144। Answer number C is the correct answer. 144 is the correct one, answer number C. Clear हो गया। 137 जो होता है ये किसके बारे में होता है? रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन के बारे में। अब एक चीज देखिए, एक होता है रिवाइजरी, एक होता है जुडिशियल रिव्यू। दोनों में पेपर में कंफ्यूजन होती है, एग्जाम में वर्ड की कंफ्यूजन होती है। एक तो होता है रिवाइजरी, एक होता है judicial review. Judicial review mainly हम आर्टिकल 13 के अंतर्गत इसको आ, मतलब मानते हैं कि ये इसके साथ लिंक करता है। देखिए रिवाइजरी का मतलब और रिव्यू का मतलब क्या है, दोनों का डिफरेंस क्या है बताता हूं। अगर हमने 10 दिन पहले कोई डिसीजन लिया, ये सुप्रीम कोर्ट की बात करूंगा, वैसे तो मैं सुप्रीम, चलो सुप्रीम कोर्ट को लेके चलते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कोई डिसीजन लिया, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कोई डिसीजन लिया और जब डिसीजन ले लिया, सपोज करो साल बाद उस डिसीजन को उसने बदल दिया या फिर रिव्यू कर लिया या फिर चेंज कर दिया, उस चीज को हम क्या कहते हैं? रिवाइजरी। उस चीज को हम क्या कहते हैं? रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन के नाम से जानते हैं। लेकिन अगर मैं बात करता हूं जुडिशियल रिव्यू की, अगर मैं बात करता हूं जुडिशियल रिव्यू की, अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, अगर कोई कानून हमारे भारत देश में 1947 में बना हुआ है, आपको लगता है उस चीज की, मतलब ऐसा नहीं कहूंगा कि मैं वो कानून गलत है या अच्छा है, लेकिन जिस तरीके से समय बदल रहा है तो कानून भी हमारे बदल रहे हैं। पॉइंट समझ आया? तो 1947 का कोई कानून है और आज हमारा भारत देश 2022 में चल रहा है, तो उसमें उस कानून की जो कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है, यानी कि संवैधानिकता है या नहीं है, यानी कि वो संवैधानिक है या असंवैधानिक है, किसी भी चीज को घोषित करने के लिए हम वर्ड यूज करते हैं जुडिशियल रिव्यू। और ये जुडिशियल रिव्यू वर्ड जो लिया है हमने यूएस के संविधान से लिया है, ये भी आपको याद रखना है। 157 इज इंपॉर्टेंट। 157 बात करता है अगर किसी गवर्नर को अपॉइंट करना है, उसकी, आ, आ, क्या कहते हैं आप, क्वालिफिकेशंस क्या चाहिए अपॉइंटमेंट करने के लिए। गवर्नर को राज्य, राज्यपाल को कौन अपॉइंट करता है? राष्ट्रपति करते हैं। पॉइंट समझ आया? और क्वालिफिकेशन में क्या है, सब कुछ सेम है, 35 एज, एज चाहिए, बाकी तो बाकी सेम ही होते हैं। सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, बैंकरप्ट नहीं होना चाहिए, इंसॉल्वेंट नहीं होना चाहिए और अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए, वगैरह वगैरह, ये सब चीजें तो जुड़ी हुई हैं। समझ आया जी? Answer number C is the correct answer. चलिए जी अगला आंसर बताइए। अच्छा <laughs> अरे बाजी वाह, एक बच्चा कह रहा है, अरे कोई बात नहीं करने दो। एक बच्चा कह रहा है कि सर एक ही शर्ट रोज क्यों पहनते हैं, ठीक है। <laughs> और <laughs> एक चीज मैं आपको बता दूं, ठीक है सर, बहुत सारी चीजें एक ही पहनते हैं, ठीक है। अब तुम सोचते रहो कि क्या पहनते हैं सर। <clears throat> चलिए जी अगला आंसर बताइए। अरे तुम बात क्या करते हो यार, हैं, पढ़ने की तरह थोड़ा सा ध्यान दिया करो, तुम क्या बातें करते रहते हो। चलो <laughs> चलिए जी पढ़िए पढ़िए फटाफट, आंसर बताइए फटाफट।
पहले कुछ बन जाओ तुम, पहले कुछ बन जाओ, ठीक है, कुछ बन जाओ, ये फालतू की बातें कुछ कर लेना, नहीं तो, नहीं तो पता क्या होगा, तुम्हारे घर वाले ये कहेंगे कि बेटा हमारे पास तो जो था वो तुम्हें दे दिया, अब तुम देख लो, ठीक है, पढ़ने पे आ जाओ, ध्यान रख लो। अगला क्वेश्चन देखिए, The Parliament of India acquires the power to legislate on any item in the state list in the national interest if a resolution to that effect is passes by. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, संविधान जो है आपका संविधान, ठीक है, संविधान जो है स्टेट लिस्ट के अंदर कानून बनाने की अगर हम बात करते हैं, अगर हम स्टेट पार्लियामेंट ऑफ इंडिया जो है हमारी वो लेजिस्लेट करने की पावर है उसमें, और वो स्टेट लिस्ट की अगर हम बात करते हैं, स्टेट लिस्ट में नेशनल इंटरेस्ट के लिए क्या चीज करनी पड़ेगी। देखिए एक्चुअली क्या होता है कि जब भी संविधान, संसद की अगर हम बात करते हैं तो संसद में अगर कोई भी कानून मतलब बनाना है, स्टेट लिस्ट में कानून बनाना है, क्योंकि देखो तीन तरीके की लिस्ट है, सेंटर, स्टेट और कंकरेंट लिस्ट। सेंटर में सेंटर कानून बनाएगा, स्टेट में स्टेट बनाएगा, और कंकरेंट में सेंटर प्लस स्टेट दोनों मिलकर कानून बनाएंगे, ये तो सबको पता है, ठीक है। लेकिन बात यहां पे आ गई कि पार्लियामेंट को स्टेट लिस्ट में कानून बनाना पड़ गया, तो क्या करना पड़ेगा, राज्यसभा को अगर लगे कि स्टेट में कुछ अच्छी चीज नहीं चल रही, यानी कि नेशनल इंटरेस्ट के लिए उनको कोई भी चीज लगे तो वो वोटिंग पास करवा देंगे। राज्यसभा 2/3 से ये बिल पास करवाएगी और प्रॉपर तरीके से जो है कानून लग जाएगा। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? तो ये जो है आपका Rajya Sabha by a majority of not less than 2/3 of its member present and voting, ये चीज करेंगे तो आपका कानून जो है प्रॉपर तरीके से लग जाएगा। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? Yes, so answer number D is the correct answer. अब यहां पे अगर हम बात करते हैं कि पार्लियामेंट या राज्यसभा आपका किन चीजों के ऊपर इनिशिएटिव ले सकती है, वो क्या है। देखिए नेशनल इंटरेस्ट की मैंने बात कर ली, अगर हमारे देश में नेशनल इमरजेंसी लगी हो आर्टिकल 352 द्वारा, तब भी पार्लियामेंट जो है स्टेट लिस्ट के ऊपर कानून बना सकती है। इंटरनेशनल ट्रीटीज को अगर लागू करना हो, जाने कि हमारे अंतरराष्ट्रीय शांति बना के अंतरराष्ट्रीय संधियों को लागू करना हो तब, प्रेसिडेंट रूल लगा हो तब, यानी कि राष्ट्रपति शासन, तब भी जो है पार्लियामेंट स्टेट लिस्ट में कानून बनाएगी प्रॉपर तरीके से। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को जी। और या फिर ऐसे भी हो सकता है दो या दो से ज्यादा स्टेट्स मिलके जाके कह दें कि हाँ हमारे लिए कानून बनाओ, तब भी ये चीज हो सकती है। तो मतलब इन पांच छह कारणों के कारण जो है सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि पार्लियामेंट जो है स्टेट लिस्ट के ऊपर कानून बना सकती है, तो ये चीज ध्यान रखना। So this is very important part, clear. चलिए जी अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए।
यूनिफॉर्म सिविल कोड की अगर हम बात करते हैं, uniform civil code, yes yes बताइए। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब यहां पे है जहां पे सब बराबर है और जो हमारे लॉज होते हैं धर्म के लॉज वो चलते नहीं है वहां पे। पॉइंट समझ आया? मतलब इक्वल लॉ, इक्वल लॉ सबके लिए बराबर लॉ। तो ये कौन सी कंट्री में है हमारे, सॉरी कौन सी स्टेट में है हमारे uniform civil code? That is in the Goa, ठीक है। और ये कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल 44 में है। और ये जितने आर्टिकल्स हैं ये डीपीएसपीज में आते हैं, directive principle of state policy में, जिसका जो उद्देश्य होता है वेलफेयर करना, वेलफेयर ऑफ द स्टेट करना, सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी बना के रखना, ये जो मेन एम होता है डीपीएसपीस का होता है। और डीपीएसपीस हमने कहां से बोरो करे हैं? आयरलैंड से बोरो करे हैं। बाकी articles is very very important, जैसे कि 49 की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे हमने मोन्यूमेंट्स को प्रोटेक्ट करके रखना है जो हमारे देश की धरोहर हैं, जो देश की धरोहर हैं, नेशनल इंपॉर्टेंस के लिए जरूरी है। 45 की अगर मैं बात करता हूं, 0 टू 6 इयर्स के बच्चों को पढ़ाना, ये स्टेट्स की जिम्मेदारी होती है कि उनको पढ़ाना चाहिए, उनको पढ़ाना है। क्लियर। 46 की अगर मैं बात करता हूं तो इसमें स्पेशल एजुकेशन की है, स्पेशल चाइल्ड केयर की अगर मैं बात करूं तो वो 46 में लिखी गई है, अगेन स्टेट इसकी जिम्मेदारी लेगा। तो इसका आंसर क्या बनेगा? A is the correct answer, A option. Next question बताइए जी। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन ही, शाबाश, बहुत बढ़िया। इनमें से ब्रह्मपुत्रा की जो है आपकी कौन सी ट्रिब्यूटरीज है, जल्दी से जल्दी बताइए, ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरीज कौन सी है? यहाँ पे तो चलो पिक्चर ही नहीं बनाई, कोई बात नहीं। एक्चुअली क्या होता है कि यहाँ पे तिब्बत से एक ग्लेशियर है, इट्स कॉल्ड चमयंगदंग ग्लेशियर, दंग ग्लेशियर, ठीक है। यहां से आपकी ब्रह्मपुत्रा रिवर जो है स्टार्ट होती है, जिसे हम सैंगपो रिवर के नाम से भी जानते हैं, यारलंग सैंगपो के नाम से भी जानते हैं। और इंडिया का अगर मैं कहूं ये आपका ईस्टर्न एंकर है, यानी कि पूर्वी हिस्सा जिसे ईस्टर्न एंकर है नामचा बारवा, नामचा बारवा, क्लियर। नामचा बारवा को ऐसे क्रॉस करती है अरुणाचल प्रदेश में और फिर पहुंचती है असम में, क्लियर। और असम में ये क्या बनाती है, मजूली आइलैंड बनाती है। कौन सी रिवर के ऊपर, ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर। लेकिन इसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज हैं जो आके आपस में बनाती हैं, इसीलिए मजूली आइलैंड को हम रिवराइन आइलैंड के नाम से जानते हैं। और यहाँ पे बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज हैं, जैसे कि कामेंग की बात करूं, लोहित की बात करता हूं, ठीक है, कामेंग, लोहित, सुबानसिरी की अगर मैं बात करूं, दिहांग की बात करूं, दिबांग की बात करते हैं, तो ये सारी की सारी ट्रिब्यूटरीज है जो कि ये बनाती हैं, मजूली आइलैंड बनाती हैं। So this is very important part, clear. तो यहाँ पे जो सहायक नदियां हैं वो कौन सी हैं, दिबांग है, कामेंग है, लोहित है, ये सारी की सारी जो हैं इनकी ट्रिब्यूटरीज देखने को मिलती हैं। तो answer number D is the correct answer, clear, answer number D. जी समझ आया आप लोगों को? तो answer number D is the correct answer, answer number D, Brahmaputra is the correct one. चलिए अगला आंसर बताइए। यस बताइए बताइए फटाफट। ये क्वेश्चन देखिए पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है और पेपर में तो सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, लेकिन ध्यान से समझ के बात करना है। All the revenue received by the union government by ways of the taxes and the other receipts for the conduct of the government business are credited to. देखिए सीधी सी बात है, हम मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूं कि देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के दो अकाउंट्स हैं। वो दो अकाउंट्स कौन कौन से हैं? एक तो है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, भारत की संचित निधि, भारत की संचित निधि आर्टिकल 267। एक है कॉन्टीजेंसी फंड ऑफ इंडिया, भारत की आकस्मिकता निधि, भारत की आकस्मिकता निधि, ये वर्ड यूज होता है, ठीक है। अब बात करते हैं, ये तो टू टू सिक्सटी सिक्स है और ये टू सिक्सटी सेवन है। अब बात करी जाए इसमें, दोनों में बात करी जाए 266 और 267 में बात करी जाए, अगर हम भारत हम अगर हम बात करें जो देश है हमारा उसका खर्चा लगाने की बात करी जाए, जहां वो पैसा रिसीव कर रहा है, पैसा रिसीव कर रहा है, किसी भी तरीके से रिसीव कर रहा है और भारत बंद मतलब खर्च भी कर रहा है, तो वो कौन कर रहेगा? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से होगा। तो मतलब इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो कंसोलिडेटेड बनेगा। और इसमें पार्लियामेंट जो होती है इस चीज में सारा काम करती है। पार्लियामेंट सारा काम करने का मतलब क्या है, यहां पे बिल बनाए जाते हैं, लोकसभा राज्यसभा में पास किए जाते हैं और प्रेसिडेंट इसको साइन करते हैं। लेकिन जो कॉन्टीजेंसी फंड ऑफ इंडिया होता है, आकस्मिकता निधि, जिसमें हमारा सारा का सारा पैसा जो है इमरजेंसी के लिए लिया जाता है, इमरजेंसी के लिए। तो this is very important part, clear, emergency के लिए। अब ये नेशनल इमरजेंसी हो सकती है, आपदा हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो ये सारा पैसा जो होता है राष्ट्रपति के अंतर्गत होता है, ये वाला पैसा, that is contingency fund of India का। पॉइंट समझ आया जी। अब बात क्या है करते हैं यहां पे, तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका, that is C is the correct answer, that is consolidated fund of India, answer number C. ये कॉन्टीजेंसी भी मैंने बता दिया। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए who is the eye and ear of public account, यानी कि हमारे पब्लिक अकाउंट के कान और आंखें कौन है, तो वो है आपका कैग।
that is Comptroller and Auditor General of India, article 148। Clear, ये देखने को हमें मिलता है। पब्लिक अकाउंट की आई एंड ईयर है, तो आंसर नंबर क्या बनेगा? C is the correct answer, consolidated fund of India. चलिए अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए। यस, फटाफट बताइए अगला question. Which of the following is an the international agreement between the government that aims to ensure that international trade in the specimen of wild animals and plants does not threaten their survival? देखिए सीधी सी बात यह है कि जब भी हम प्लांट्स और, अ, एनिमल्स का इंटरनेशनल ट्रेड कर रहे हैं, उनकी जान के ऊपर ना बने, इनमें से वो कौन सा एग्रीमेंट देखने को हमें मिलता है? यस, बता सकते हैं आप लोग, बता सकते हैं आप लोग, बताइए बताइए, शाबाश। यस, बिल्कुल सही, दैट इज अ साइट्स। अब साइट्स क्या है? Convention on international trade of endangered species of flora and fauna. Repeat कर रहा हूं मैं, convention on international trade of inter convention on international trade of endangered species of flora and fauna, this is the CITES. Answer number A is the correct answer. अगर मैं इंडेंजर्ड स्पीशीज की बात करूं, प्लांट्स और एनिमल्स की बात करूं, तो ये कौन सी लिस्ट में आते हैं? रेड लिस्ट में देखने को हमें मिलते हैं। और ये रेड लिस्ट छापता कौन है? आईयूसीएन छापता है, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources छापते हैं। तो आईयूसीएन के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहां पे हैं? That is a Gland, Switzerland में देखने को हमें मिलते हैं। तो answer number A is the correct answer. BRICS की बात करता हूं तो ब्रिक्स वर्ड जो दिया था वो गोल्डमैन सैक ने हमें बताया था, गोल्डमैन सैक। और एक चीज मैं आपको बता दूं, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका इसका पार्ट है। लास्ट जो कंट्री ज्वाइन करी थी ब्रिक्स में से वो साउथ अफ्रीका थी, 2010 में इसने ज्वाइन किया था। ब्रिक्स क्या एक बैंक है जिसे हम कहते हैं एनडीबी, नेशनल डेवलपमेंट बैंक, जिसके हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है। गैट्स की अगर मैं बात करता हूं, that is general agreement on tariff and trade, जो जी ए डबल टी होता है एक्चुअली ये general agreement on tariff and trade, जिसका नाम बाद में चेंज हुआ डब्ल्यू टी ओ के नाम से चेंज हुआ, that is world trade organisation. 1 जनवरी 1995 को इसका नाम चेंज हुआ और गैट बना था 1948 में, जिसके हेडक्वार्टर कहां पे है? जिनीवा में इसके हेडक्वार्टर देखने को मिलते हैं, याद रखना। और ओपेक क्या है? Organisation of petroleum exporting countries, OPEC. OPEC के हेडक्वार्टर कहां पे है? ऑस्ट्रिया में। और ऑस्ट्रिया में और किसके हैं? आ, और हाँ आईसीए नहीं, आ, ऑस्ट्रिया में किस चीज के हेडक्वार्टर हैं? आईसीएओ के तो वहां पे है मॉन्ट्रियल कनाडा में, मॉन्ट्रियल कनाडा में जी। और यह ऑस्ट्रिया में हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के हेडक्वार्टर हैं, ये याद रखना, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं सारे के सारे। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को जी। तो आंसर नंबर क्या बनेगा आपका? A, CITES is the correct one. चलिए अगला आंसर बताओ।
चलिए अगला आंसर बताइए। Lion tailed macaque found in its natural habitat, ये कहां पे देखने को हमें मिलता है? यस बताइए, शाबाश, बताइए, शाबाश। देखिए जी, लायन टेल्ड मकाऊ जो है ये हमें कहां से देखने को मिलता है? यस बताइए। देखिए तमिलनाडु में है जी, तमिलनाडु में है, केरल में भी देखने को मिलता है, कर्नाटक में भी देखने को मिलता है। रीजन वाई, क्योंकि जो लायन टेल मकाऊ है ये हमें देखने को मिलता है वेस्टर्न घाट्स में, पश्चिमी घाट में, जिन्हें हम और क्या कहते हैं, सह्याद्रीज के नाम से भी जानते हैं। ये आपको पता होना चाहिए, सह्याद्रीज के नाम से। क्लियर? तो आंसर नंबर क्या बनेगा इसका? One two three is the correct answer. One two three. Western Ghat का मतलब ये होता है जहां पे कोस्टल एरियाज हैं, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे टकराती हैं ये चीजें और बारिश होती, ये वाला पार्ट है आपका सह्याद्री वाला पार्ट, वेस्टर्न घाट वाला पार्ट। साउथ वेस्ट मानसून जो होती है यहाँ से स्टार्ट होती हैं आपकी, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होती हैं और आपकी यहाँ पे टकराती हैं और बारिश करती हैं, और that rainfall is called orographic rainfall. Orographic rainfall उसे हम कहते हैं। तो these are very important point. Clear? Answer number क्या बनेगा? A is the correct answer. Clear? अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे पूछा जाए वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट मिलते कहां पे हैं, तो that point is the that point is Nilgiri mountains, blue mountain का पार्ट है, ये याद रखना। और नीलगिरी माउंटेन्स का सबसे ऊंचा वाला पार्ट जो है, सबसे हाईएस्ट माउंटेन जो है वो है दोदा बेटा। ये पॉइंट्स याद रखने हैं सारे के सारे, ठीक है। Answer number one two three is the correct one. चलिए अगला आंसर बताइए, अगला बताइए। काजीरंगा नेशनल पार्क जो है आपका कहां पे है? काजीरंगा नेशनल पार्क, जल्दी से जल्दी बताओ, काजीरंगा नेशनल पार्क कहां पे देखने को मिलता है? आंसर नंबर ए, असम में, ठीक है। असम में काजीरंगा नेशनल पार्क है। और असम में और क्या चीजें हैं? असम में काजीरंगा तो है ही है, मानस है, दिब्रू साइकोवा है, ओरांग है। काजीरंगा फेमस किसके लिए है? वन हॉर्न राइनो के लिए, वन हॉर्न राइनो के लिए, ठीक है। और ये सारे नेशनल पार्क हैं यहाँ पे। वेस्ट बंगाल की अगर मैं बात करता हूँ, वेस्ट बंगाल में बता सकते हैं आप लोग कौन सा है? यस, बक्सा, गुरु गुरु मुरा, ये सारे देखने को मिलते हैं। Yes, Sundarban delta, Sundarban mangrove, Sundarban आपका नेशनल पार्क देखने को हमें मिलते हैं। यस, तमिलनाडु में gulf of Mannar, Guindy national park देखने को मिलता है। मरीन, इंदिरा गांधी, मुदुमलाई, मुकुर्ती, ये सारे नेशनल पार्क हमें देखने को मिलते हैं। कर्नाटका में अगर मैं बात करता हूँ नागरहोल, ठीक है, और Bandipur, yes, Anshi national park, Kudremukh national park, ये सब कर्नाटका में हमें देखने को मिलते हैं। तो answer number one is the correct answer. So river Brahmaputra. चलिए अगला देखते हैं। यस, अगला बताइए। Nawab of Bengal after the death of Alivardi Khan in 1756, 1756 में जब अलीवर्दी खान की जब डेथ हो गई थी तो उसके बाद नवाब कौन बना था बंगाल का? देखिए बंगाल का जो नवाब बना था वो बना था Murshid Quli Khan. Murshid Quli Khan is the correct answer. Very important question, answer number B is the correct answer. ठीक है, देखिए मुर्शिद कुली खान के बाद आगे जाके सिराजुद्दौला जो नवाब बनते हैं आपके, सिराजुद्दौला बनते हैं नवाब ऑफ बंगाल, तो इनको जो है दस्तक राइट्स मिलते हैं। दस्तक राइट्स, अब ये दस्तक राइट्स का मतलब क्या है? दस्तक राइट्स का मतलब है ड्यूटी फ्री ट्रेड करना। ये ड्यूटी फ्री ट्रेड जो होगा ये किसको मिला था? ये ड्यूटी फ्री ट्रेड करना किसको मिला था? ये मिला था सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। लेकिन इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के जो मेंबर्स थे, जो लोग थे, उसका मिसयूज कर रहे थे, जिसके कारण सिराजुद्दौला ने सभी लोगों को काल कोठड़ी में डाला 1756 में, जो कि कलकत्ता के कासिम बाजार में इलीगली ये चीजें यूज कर रहे थे। तो उसमें 123 सोल्जर्स की डेथ हो गई थी और that tragedy is called black hole tragedy. जिसके बाद जिसके बाद सिराजुद्दौला की लड़ाई हुई रॉबर्ट क्लाइव के साथ, जो कि गवर्नर है बंगाल का, और उसको हम क्या कहते हैं, प्लासी का युद्ध। और प्लासी का युद्ध जो जीता था रॉबर्ट क्लाइव ने, क्योंकि मीर जाफर जो है इसके साथ जाके जुड़ गया था। मीर जाफर जो है मीर बख्शी था, यानी कि जो सेना है, कमांडर है, वो मीर जाफर है, और मीर जाफर जाके मिल गया रॉबर्ट क्लाइव के साथ, तो इसकी तो डेथ तय थी। किसकी? सिराजुद्दौला की। जब अंग्रेजों ने जब अंग्रेजों ने प्लासी का युद्ध जीत लिया तो सारी पॉलिटिकल पावर्स जो हैं वो किसके हाथ में आ गई? अंग्रेजों के हाथ में आ गई। तो answer number B is the correct answer, Murshid Quli Khan is the right one. चलिए जी अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए फटाफट।
जी, इनमें से आपको कथनों के ऊपर बताना है कि इनमें से कथन जो है आपके करेक्ट माने जाते हैं, कौन से कथन इसमें से सही है। The chief secretary in a state is appointed by the governors of the that state, यानी कि जो हमारे चीफ सेक्रेटरी हैं, मुख्य सचिव हैं उस राज्य के, राज्यपाल द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। ये पॉइंट गलत है। वो गवर्नर द्वारा अपॉइंट ना करके वो किसके द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, वो सीएम द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, ये याद रखना। तो पहला पॉइंट तो आपका गलत है, ये पहला पॉइंट तो आपका बिल्कुल गलत है। यस जी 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 ठीक है। और दूसरा पॉइंट है चीफ सेक्रेटरी का जो राज्य के अंतर्गत होता है उसका फिक्स टेन्योर होता है, ये भी गलत है। तो मतलब दोनों में से कोई भी कथन सही नहीं है। तो इसमें से जो डी ऑप्शन है आपको शायद दिख नहीं होगा, होगा इस, इस फोल्डर्स के कारण, बट ना तो पहला ऑप्शन सही है ना ही दूसरा ऑप्शन सही है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, डी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। क्लियर। चलिए अगला आंसर बताइए, अगला आंसर बताइए फटाफट। सर स्टैफर्ड क्रिप्स जब सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद भारत देश में आया था, मतलब सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे भारत देश में आया था, और इसको भेजा किसने था? इसको भेजा था ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर ने भेजा था। किसने? विंस्टन चर्चिल ने भेजा था। विंस्टन चर्चिल ने भेजा था कि यार मना लो, इंडिया वालों को मना लो, जो चाहते हैं दे दो, लेकिन अगेन बात हमारे ही करना, अंग्रेजों की ही करना, अंग्रेजों के हक में करना। बस बात यह है इनको जैसे तैसे वर्ल्ड वॉर में शामिल करवा लो, क्योंकि अगर हम जीतेंगे तो इंडियंस की मदद से जीतेंगे। तो क्रिप्स मिशन विंस्टन चर्चिल ने भेजा, और जब भारत देश में आया तो उसने क्या बोला कि हम आपको डोमिनियन स्टेटस प्रोवाइड करके देंगे, लेकिन आपको वॉर एडवाइजरी काउंसिल बन में मतलब वॉर एडवाइजरी काउंसिल बनाई जाएगी, लेकिन कब बनाई जाएगी? सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद बनाई जाएगी। पॉइंट क्लियर हो गया। सारी जो पावर्स हैं वो आपकी ट्रांसफर करी जाएंगी, राइट्स दिए जाएंगे माइनॉरिटीज के, और प्रॉपर तरीके से नेगोशिएट किया जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली और ब्रिटिश गवर्नमेंट के बीच में, आपको प्रॉपर तरीके से किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाई जाएगी ताकि आप नया संविधान बना सके। ये सब बातें यहाँ पे करी गई थी। संविधान लागू किया जाएगा, लेकिन जो डिफेंस की फोर्सेस होंगी वो अंग्रेजों के अंतर्गत होंगी। तो मतलब हमें दिया क्या है? कुछ भी नहीं, सिर्फ दिखा दिया ये पावर्स है, लेकिन दिया कुछ भी नहीं। दैट्स वाई क्रिप्स मिशन को गांधी जी ने क्या बोला था? Post dated cheque, post dated cheque on a crumbling bank, मतलब जो आगे की डेट का चेक दे दिया गया है, जो बैंक खुद लड़खड़ा रहा है। ये बैंक कौन है? अंग्रेज हैं। अंग्रेजों की हालत पतली हो रखी है यहाँ पे सेकंड वर्ल्ड वॉर में। क्यों? क्योंकि जापान जीतता चला जा रहा था, सभी तरफ से जीतता चला जा रहा था। पॉइंट क्लियर। तो इसी कारण जो है क्रिप्स मिशन ने क्रिप्स को भेजा, क्रिप्स ने भेजा था, चर्चिल ने भेजा था क्रिप्स को, और क्रिप्स मिशन को पोस्ट डेटेड चेक बोला किसने? महात्मा गांधी जी ने। और महात्मा गांधी जी ने इसके बाद जो है भारत देश में क्रिप्स मिशन के बाद जो है क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च होगी, जो कि लीडरलेस मूवमेंट थी, लेकिन गांधी जी ने वहां पे स्लोगन दिया था डू और डाई का स्लोगन दिया था वहां पे। तो आंसर इसमें देखते हैं क्या बनेगा। India should be granted complete independence, गलत, यहाँ पे डोमिनियन स्टेटस की बात करी गई थी। इंडिया को पार्टीशन किया जाएगा, नहीं, इन्होंने कभी भी बात ऐसी करी नहीं है इसमें। इंडिया को रिपब्लिक बनाया गया बनाया गया था कॉमनवेल्थ के लिए, नहीं, ये सारे माउंटबेटन की बात है। India, yes, India should be given the dominion status. Dominion status की बात करी गई थी। ये डोमिनियन स्टेटस भी क्या है, डोमिनियन स्टेटस भी मैं आपको बता देता हूं क्या है। अगेन वही चीजें, डिफेंस हम रख लेंगे, अपने बंदों को अपॉइंट कर लो, गवर्नर जनरल को सारी पावर मिल जाएंगी, लेकिन अपने बंदे अपॉइंट कर लो। मतलब क्या हुआ, पावर तो तुम लेके बैठे हो, हाईएस्ट पोस्ट तो तुम लेके बैठे हो, जो अथॉरिटीज है वो तो तुम लेके बैठे हो, हमें क्या दिया है, बंदों को थोड़ा अपॉइंट करना है हमने, हमने तो पावर चाहिए, हमें तो कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें तो जो है आ, ये हमें अभी अभी बताओ कि क्या प्रोवाइड करोगे, क्या हमारा संविधान बनाओगे, क्या हमें जो है रूल्स रेगुलेशन जो आप हमारे ऊपर लगा रहे हो हम उसको बनाएंगे, या कानून बनाएंगे, संविधान बनाएंगे, ये सारी बातें करी गई थी। लेकिन इन्होंने क्या बोला कि हाँ इंडिया को हम सिर्फ डोमिनियन स्टेटस प्रोवाइड करेंगे, ये यहां पे बात करी गई थी। Answer number D is the correct answer. ये वही चीज जो मैंने अभी आपको बताई है, वही सारी की सारी चीज यहां पे लिखी है। चलिए जी अगला आंसर बताइए जी। Which is the first city in the entire uh, northeast region to get the manhole cleaning robot, uh, it's called Bandicoot. देखिए मैनहोल क्लीनिंग रोबोट, जो रोबोट है वो जो है स्क्वेंजिंग वगैरह जो करते हैं उस चीज को करने के लिए ये जो रोबोट पैदा किया गया है, बनाया गया था। और नॉर्थ ईस्ट में कहाँ पे, that is in the Guwahati वाला पार्ट। सो गुवाहाटी में आंसर नंबर क्या बनेगा आपका जी, Guwahati. Answer number B is the correct answer. Guwahati gets the north east first manhole cleaning robot, Bandicoot. अगला बताइए, ये क्वेश्चन मैंने सुबह भी करवाया था, ये क्वेश्चन मैंने सुबह भी आपको करवाया था, अगर याद हो, अगर आप मेरी क्लासेस डेली पढ़ते हैं तो सेम क्वेश्चन हमने कल भी, आज सुबह भी डिस्कस किया था कि 5000 से 20000 सोल्जर्स मतलब लोगों को लगाया गया था। 40 पिलर्स एट इलाहाबाद, 40 पिलर इलाहाबाद अकबर टाइम पे कौन से पर्सन ने बताया, ये बताया था हमें विलियम फिंच ने हमें बताया था। आंसर नंबर सी। मनुकी जो है आपका कौन है, इटालियन ट्रेवलर है, इटालियन ट्रेवलर है मनुकी। पॉइंट समझ आया? यस। और ये बताता है हमें शाहजहां के बारे में, औरंगजेब के बारे में, शिवाजी महाराज के बारे में, दारा शिकोह के बारे में, ये कहानियां हमें बताता है। टवर्नियर की बात करता हूं, बर्नियर की अगर मैं बात करता हूं तो ये शाहजहां के टाइम पे दोनों पर्सन आए थे, दोनों फ्रेंच पर्सन है ये, ये याद रखना, फ्रेंच है, इटालियन है वगैरह वगैरह। अब्दुल हामिद लाहौरी, इन्होंने शाहजहांनामा लिखा था, किसके नाम के ऊपर? शाहजहां के नाम के ऊपर शाहजहांनामा। और शाहजहां की एज को, टाइम को गोल्डन एज बोला जाता है of Mughal architecture word use किया जाता है। Answer number C is the correct answer, answer number C.
चलिए अगला आंसर बताइए। मैंने आज आप लोगों को सुबह बताया था कि आज जब हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, मतलब कुछ भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, कुछ तो स्टैटिक क्वेश्चन है, सीधे वन लाइनर टाइप क्वेश्चन है, कुछ आपका दिमाग लगाने वाले क्वेश्चन है, और जब तक दिमाग नहीं लगेगा तब तक प्रेपरेशन अच्छे से नहीं हो पाएगी। तो थोड़ा सा दिमाग लगाइए चीजों के ऊपर। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए। In India deficit financing is used for raising resources for. देखिए सीधी सी बात है, यहां पे डेफिशिट का मतलब घाटा, फाइनेंसिंग मतलब पैसा देना, तो घाटा पड़ना किसको पड़ता है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को घाटा पड़ता है। Number one, financing, government of India को फाइनेंस कौन कर सकता है? आरबीआई। अब आरबीआई कैसे कर सकती है? आरबीआई कैसे कर सकती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को फाइनेंस? अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को फाइनेंस तो ये कर सकती है कि गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास गवर्नमेंट सिक्योरिटी हो, आरबीआई को दे दे और पैसा ले ले, एक, या फिर वो रिक्वेस्ट करेगी जैसे तैसे हमें पैसे दे दो, ठीक है। और जैसे तैसे की जब बात आ जाएगी ना, जैसे तैसे पैसे दे दो, तो आरबीआई के पास अगर रिजर्व पड़ा होगा तो दे देगा, लेकिन आरबीआई अगेन रिजर्व क्यों रखता है? इमरजेंसी के लिए। अगर उसके पास वो रिजर्व नहीं होगा तो क्या करेगा? घाटे को कवर अप करने के लिए नए नोट छाप देगा मार्केट में। नए नोट जब मार्केट में छप गए, जब नए नोट मार्केट में छप गए तो आएंगे कहां पे? अगेन मार्केट में आएंगे। मार्केट में आने का मतलब गवर्नमेंट को देंगे, गवर्नमेंट मार्केट में लेके आएगी। और अगर नया नोट मार्केट में आ गया तो इसका मतलब पैसा मार्केट में आ गया, पैसा मार्केट में आ गया, लोगों को काम मिलने लग गया, लोगों के पास पैसा आने लग गया, एम्प्लॉयमेंट मिलने लगी, लोगों की सैलरीज आने लगी, सब कुछ होने लग गया, जिससे क्या होगा? ग्रोथ होनी स्टार्ट हो जाएगी। जब ग्रोथ होनी स्टार्ट हो जाएगी ना, लोगों की ग्रोथ होनी स्टार्ट हो जाएगी, कुछ टाइम बाद जब सारी चीजें प्रॉपर आ जाएंगी और पैसा भी आ रहा है, काम भी मिल रहा है, तो उसके बाद क्या होगा? डिमांड्स बढ़ने लग जाएंगी। तो इसका मतलब क्या है? पैसा आना मतलब ग्रोथ होना, मार्केट में पैसा आना मतलब ग्रोथ होना। जैसी ग्रोथ होगी डिमांड बढ़ने लग जाएंगी, डिमांड बढ़ेगी तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा। पॉइंट समझ आया? So that, that's why economic growth is directly proportional to the inflation. जब ग्रोथ होगी इन्फ्लेशन भी होगा। पॉइंट समझ आया? जब आर्थिक विकास होगा तो मुद्रा स्फीति भी देखने को हमें मिलेगी। फिर इसका मतलब ग्रोथ हमारे लिए बेकार है? नहीं। ग्रोथ जो है, जैसे आरबीआई ने इस टाइम बोल रखा है four minus two percent, that means दो से छह परसेंट तक आपका जो इन्फ्लेशन है वो अच्छा है। तो इसीलिए जो डेफिशिएंट फाइनेंसिंग यूज करी जाती है वो किसके लिए यूज करी जाती है? For the economic development. Point समझ आया? मेनली हम किस चीज के लिए यूज करते हैं? इकोनॉमिक डेवलपमेंट, यानी कि आर्थिक विकास के लिए, आर्थिक वृद्धि के लिए ये सब चीजें यूज करी जाती हैं। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को जी? Answer number A is the correct one. चलिए अगला आंसर बताइए। <clears throat> ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, ये तो बता दो यार। एचआरडी मिनिस्ट्री का नाम अब क्या हो चुका है, ये तो बता दो, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। एचआरडी मिनिस्ट्री होती थी पहले, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, आज कल उस मिनिस्ट्री को हम क्या बोलते हैं? यस, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन डाला था मैंने। देखो पढ़ते रहा करो, मैं हमेशा कहता हूं आप लोगों को चीजें पढ़ते रहा करो, इधर उधर की चीजें थोड़ी सी नॉलेज रखा करो चीजों की। जी अगला बताइए। यस बताइए बताइए। धड़ाधड़ धड़ाधड़ मैसेज आ रहे हैं, धड़ाधड़ धड़ाधड़। जी article one of the constitution describe India as. देखिए भारत का जो संविधान है, संविधान का पहला आर्टिकल है, उसमें हमारा लिखा गया है Bharat that is a union of states. Answer इसमें क्या बनेगा? ए। स्टेट्स का मतलब स्टेट्स ही हैं, राज्यों का मतलब राज्य ही है, यहाँ पे यूनियन टेरिटरीज नहीं है। अगर यहाँ पे पूछा जाता कि इंडिया की टेरिटरीज क्या हैं, द टेरिटरीज ऑफ इंडिया, अगर आपसे पूछा जाता कि what are the territories of India, तो उसमें हम किस किस चीज को इंक्लूड करते हैं? स्टेट्स को, उसमें हम इंक्लूड करते हैं यूनियन टेरिटरीज को, या फिर टेरिटरी, जो कोई भी टेरिटरी है जो एक्वायर कर ली है हमारे देश ने, तो उन सब चीजों को बुलाया जाता आपका that is union of states. Answer number one is the correct one, answer number one. अगला बताइए, अकबर का टॉम जो है वो कहां पे है? अकबर, इसके टाइम पे English East India Company Bharat देश में आई थी, ठीक है। अकबर ने मनसबदारी प्रथा हमारे भारत देश में चलाई थी। मनसबदारी सबसे ज्यादा राजा मानसिंह को मिलती थी। राजा मानसिंह वही हैं जिन्होंने बैटल ऑफ हल्दी घाटी लड़ी थी महाराणा प्रताप जी के साथ। महाराणा प्रताप जी के साथ बैटल ऑफ हल्दी घाटी 1576 में लड़ाई लड़ी गई थी। This is important one. अब आओ क्वेश्चन की तरफ। अकबर का टॉम कहां पे है? सिकंदरा, सिकंदरा नियर आगरा। और आगरा का शहर किसने बनाया था? सिकंदर लोदी ने बनाया था, याद रखना। फतेहपुर सिकरी की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे इन्होंने बुलंद दरवाजा बनाया था।
बुलंद दरवाजा, ठीक है, बुलंद दरवाजा, क्लियर। और कहां कब बनाया था? गुजरात जीतने के बाद, after the Gujarat victory, Gujarat जीतने के बाद। इलाहाबाद जिसे प्रयागराज कहते हैं, जहां पे गंगा और यमुना का संगम है, जहां पे दो रिवर्स मिलती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? दुआब का वर्ड का नाम भी जाना जाता है। क्लियर। आगरा मैंने बता ही दिया आपको, answer number one is the correct answer, Sikandra near Agra. चलिए अगला आंसर बताओ। Next question is, Asiatic Society of Bengal was established in Calcutta by, जो एशियाटिक सोसाइटी है बंगाल की वो आपका 1784 में आपकी बनाई गई थी, ठीक है। और किसने बनाई थी ये क्वेश्चन है, बाय, बाय है, that is Sir William Jones. Answer number क्या बनेगा? बी। लेकिन अगर पूछा जाता at the time of, at the time of का मतलब क्या है, उस टाइम पे गवर्नर जनरल वाइसरॉय कौन था, तो उस टाइम पे गवर्नर जनरल वाइसरॉय कौन थे? वॉरेन हास्टिंग थे। तो ये याद रखने वाला क्वेश्चन है। अगर पूछा किसने बनाई तो आपका आंसर बनेगा विलियम जॉन्स ही बनेगा। लेकिन किसके टाइम पे हुई? वॉरेन हास्टिंग के टाइम पे गवर्नर जनरल वाइसरॉय ये थे। और रेगुलेटिंग एक्ट इन्होंने 1773 का पास किया था, जहां पे ड्यूअल गवर्नमेंट को खत्म किया गया था। सुप्रीम कोर्ट फेडरल कोर्ट बनाई गई थी कलकत्ता में 1774 में, 1774 में बनाई थी। और सर विलियम जोन्स को कंफ्यूज मत करना चार्ल्स विल्किन के साथ, चार्ल्स विल्किंस के साथ जो है कंफ्यूज मत करना। चार्ल्स विल्किन जो हैं ये वो पर्सन है जिन्होंने भगवत गीता को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था, याद रखना। राजा राममोहन राय जी जो हैं ये ब्रह्मो समाज के साथ संबंधित हैं। राजा वर्ड जो है टाइटल है, अकबर सेकंड ने इनको टाइटल दिया था, अकबर सेकंड ने टाइटल दिया था, क्लियर। और संवाद कौमुदी, गिफ्ट टू मोनोथीस्ट, ये सारे पेपर हैं राजा राम मोहन राय जी के। और राजा राम मोहन राय जी को हम बोलते हैं फादर ऑफ इंडियन रेनेसा, बनाने के भारत में जो पुनर्जन्म के दाता हैं वो कौन है? राजा राममोहन राय जी। मैकॉले की बात करता हूं तो 1835 में इन्होंने इंग्लिश भाषा को लगाया था भारत देश में। मतलब लगाने की बात करें तो विलियम बेंटिक ने लगाया था, लेकिन रिकमेंडेशन किसकी थी? मैकॉले की थी, जिसके कारण इनको father of English education in India बोला जाता है मैकॉले को। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा? यस, जॉन्स। अगला बताइए, तुम्हें समझ आ भी रहा है या नहीं? है? जब बस वही सर ए कर दो, सर बी कर दो, सर सी कर दो, हैं? तुम्हें समझ आ भी रहा है नहीं आ रहा? जब बस ऐसी हवा में बातें। हम्म, the best conductor of heat among the liquid is, बताओ।
बताइए बताइए बताइए, शाबाश। The best conductor of heat among the liquid is, liquid में सबसे बेस्ट कंडक्टर कौन सा है हीट का, एंड दैट इज मरकरी। मैंने आपको बताया भी था अभी कि मरकरी को माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड आपका फ्रीजिंग पॉइंट है, और लिक्विड देखो सीधी सी बात है, लिक्विड है तभी तो 104 105 तक बुखार तक भी माप लेता है ये, तो लिक्विड है तो ऑब्वियसली बात है बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट है ये, क्लियर। और मरकरी की और कौन सी है, मैंने अभी आपको बताया था सिनाबार है, और इसकी कंजम्पशन से मिनीमाटा डिजीज हो जाती है। Answer number B is the correct answer, H G. Next बताओ, yes, which which of the following state receive rainfall due to the western disturbances? यानी कि पश्चिमी विक्षोभ जो होता है आपका, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस होती हैं आपकी, तो उसमें बारिश कहां पे आती है? देखिए बारिश जो आती है मेडिटेरेनियन सी जो टर्की के पास है आपका, ठीक है, वहां से आपकी जो है ऐसे हवाएं उठती हैं और ये नॉर्थ वेस्ट इंडिया में भारत में आती है। और ये कब आती है? विंटर सीजन में, जाने के शरद ऋतु में आती हैं, और आपके जो आपका उत्तर पश्चिम भारत है यहाँ पे लगती हैं और बारिश करती हैं विंटर सीजन में, जो कि हमारे लिए रबी क्रॉप के लिए अच्छी होती हैं, यानी कि रबी की फसलें जो विंटर सीजन की फसलें होती हैं। तो ऑब्वियसली बात है नॉर्थ वेस्ट इंडिया में कौन आ गया आपका, दैट इज पंजाब वाला पार्ट आ जाता है। Answer number A is the correct answer. अगर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा हमारे इंडिया में रेनफॉल सबसे ज्यादा कौन सी होती है, तो वो साउथ वेस्ट मानसून जो है आपकी सबसे ज्यादा बारिश करते हैं यहाँ पे हमारे इंडिया में, और साउथ वेस्ट मानसून करती हैं, और वो कौन सी रेनफॉल होती है उसे हम क्या कहते हैं, ओरोग्राफिक रेनफॉल के नाम से जानते हैं, जो कि माउंटेन से टकरा के होती है। ये आपको याद रखने वाला पार्ट है। पॉइंट समझ आया तो गड़बड़ मत कर देना पेपर में, ठीक है। और वेस्टर्न घाट से चलो ये तो हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं आगे, रबी की फसलें कौन सी होती हैं? Barley, maize, wheat, linseed, pea, gram, ये सारी की सारी जो फसलें हैं ये क्या हैं? दैट इज रबी की फसलें हैं, शरद ऋतु की फसलें हैं जी। अगला बताओ फटाफट। Cockroach can not survive in the water because its respiratory organ is. जो कॉकरोच होता है वो पानी में सांस नहीं ले पाता क्योंकि उसका जो सांस लेने वाला ऑर्गन है वो क्या है? देखिए सांस जो होते हैं पानी में गिल्स के द्वारा लिए जाते हैं, बट जो आपका कॉकरोच है वो आपका जैसे वो सांस लेता है, जैसे इंसेक्ट है जो कॉकरोच है वगैरह है आपके, ये ट्रैकिया से सांस लेते हैं, तो इसके अंदर जो है आपका ट्रैकिया होता है। जैसे गिल्स हैं, जैसे फिश हो गई, प्रॉन हो गए, क्लियर, यस, फिश प्रॉन वगैरह वो गिल से सांस लेते हैं। और जो आपके आ, ये होते हैं स्कॉर्पियो, जाने के बिच्छू वगैरह, क्लियर, यस, स्पाइडर्स, ये लेते हैं बुक लंग से सांस, ये ऑर्गन है इनका बुक लंग्स, क्लियर, ये याद रखना। समझ आया आप लोगों को जी? तो आंसर इसमें क्या बनेगा? B, trachea is the correct one. चलिए अगला आंसर बताइए। Which of the following has the high retentivity? Retentivity जो है सबसे ज्यादा इसमें किस चीज की है? रिटेंटिविटी बता सकते हैं आप लोग जी? देखिए रिटेंटिविटी का मतलब ये होता है, अगर मैं कहूं कि ये कोई सब्सटेंस है, कोई एलिमेंट है, इसको हम इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं, यानी कि मैग्नेटाइज इसको कर रहे हैं, इसको मैग्नेटाइज कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया, फुल्ली मैग्नेटाइज हो गया। फॉर एग्जांपल ये फुल्ली मैग्नेटाइज हो गया, और इधर से हमने मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जो मैग्नेटिक चीजें हैं उसको छोड़ दी, मतलब हम उसको ये पावर देनी छोड़ दी। तो इसका मतलब जब पावर देनी यहाँ पे जब हमने छोड़ दी तो ये मैग्नेटाइज जो है तभी भी तब भी मैग्नेटाइज रहे, तो वो किसमें रिटेंटिविटी हो, मतलब उस चीज का मतलब होता है रिटेंटिविटी। तो वो किसमें सबसे ज्यादा है, वो आपकी स्टील में ज्यादा देखने को मिलती है। तो answer number D is the correct one. Yes, answer number D बिल्कुल सही, क्लियर। और स्टील के प्रोडक्शन 300 मिलियन टन को प्रोड्यूस करने के लिए बात करी गई है। ऑलरेडी हम 100 मिलियन टन पे थे, तो एक्स्ट्रा 200 मिलियन टन को प्रमोट करने की बात करी गई है। और उसके लिए मिशन कौन सा था? मिशन प्रबोध्या, यानी कि हम ईस्ट वाले हिस्से को यूज करेंगे और वहां पे प्रोडक्शन करेंगे, मिशन प्रबोध्या। एल्यूमिनियम की बात करूं तो इसकी जो ओर है वो है कोरंडम, कोरंडम, ठीक है। एल्यूमिनियम की और कौन सी है दूसरी? बॉक्साइट। और अर्थ क्रस्ट में, अर्थ क्रस्ट में, अर्थ क्रस्ट में सबसे ज्यादा मिलने वाला जो मेटल है वो भी क्या है? एल्यूमिनियम देखने को मिलता है। सबसे best conductor of heat and electricity कौन सा है? Heat and electricity that is silver. लेकिन सिल्वर महंगा होता है, इसीलिए हम कॉपर का इस्तेमाल करते हैं, याद रखना। तो answer number D is the correct answer, steel. Next बताइए, ये क्वेश्चन आई थिंक मैंने चार पांच दिन पहले जो डेली क्लासेस होती हैं शायद मैंने उसमें भी ये क्वेश्चन डिस्कस किया था आप लोगों के साथ। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो हैं इनमें से किस चीज के लीडर थे, जहां पे इनको सरदार का टाइटल भी मिला था और सरदार का टाइटल जो है इनको गांव की महिलाओं ने टाइटल दिया था, विमेन ने टाइटल इसको दिया, इनको दिया था, क्लियर। और that is the Bardoli Satyagraha. Bardoli Satyagraha tax के लिए था, 1928 में देखने को मिला था। बारदोली एक गांव है गुजरात के अंतर्गत, वहां पे जब ये सफल हो गए थे इस सत्याग्रह में तो गांव की औरतों ने ये टाइटल दिया। अगर ऑप्शन में गांव की औरतें नहीं आता, बाई चांस वहां पे ऑप्शन नहीं आता, तो वहां पे ऑप्शन आएगा क्या? महात्मा गांधी आएगा, तो उसको टिक कर देना। तो answer number C is the correct answer. Sardar Vallabh Bhai Patel ji को आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं, बिस्मार्क ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं, क्योंकि इन्होंने यूनिफिकेशन करवाया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल 1931 कराची सेशन, कराची सेशन था आईएनसी का, वहां पे फंडामेंटल राइट पहली बार जो है ड्राफ्ट किए गए थे 1931 में, उसके चेयरपर्सन सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। लेकिन फंडामेंटल राइट जो है ड्राफ्ट करना ड्राफ्ट किसके द्वारा किए गए थे? जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा ड्राफ्ट किए गए थे। लेकिन जब देश आजाद हो गया था तो फंडामेंटल राइट की कमेटी बिठाई गई थी और उस फंडामेंटल राइट की कमेटी के चेयरपर्सन कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। याद रखने वाला पॉइंट है ये। समझ आया आप लोगों को? यस, समझ आया आप लोगों को? गड़बड़ मत कर देना पेपर में। भूदान मूवमेंट जो है ये आचार्य विनोबा भावे द्वारा स्टार्ट करी गई थी। पुंचमपल्ली लैंड के लिए ये मूवमेंट हुई थी, बिल्कुल पुंचमपल्ली तेलंगाना के अंतर्गत देखने को हमें मिली थी। बिल्कुल सही पॉइंट, समझ आया? यस। अब ये हो गया पॉइंट। रॉलट सत्याग्रह, रॉलट एक्ट आया था आपका, जिसे हम ब्लैक एक्ट कहते हैं। नो वकील नो दलील नो अपील की बातें यहाँ पे करी गई थी। स्वदेशी मूवमेंट की अगर मैं बात करूं तो उन्नीस सौ पांच, 1905 में स्वदेशी आंदोलन किया गया था आप लोगों का, स्वदेशी आंदोलन जब बंगाल पार्टीशन हुआ था। लेकिन ध्यान रखना बंगाल पार्टीशन किया किसने था? लॉर्ड कर्जन ने करवाया था। लेकिन स्वदेशी जब आंदोलन लॉन्च किया गया था तो उस टाइम पे गवर्नर जनरल वाइसराय चेंज हो गए थे, उस टाइम पे थे लॉर्ड मिंटो। समझ आया तुम्हें? यस। हाँ, ये भी याद कर लो, आचार्य विनोबा भावे जो हैं इन्होंने इंडिविजुअल सत्याग्रह आपका पावनार, पावनार महाराष्ट्र से स्टार्ट किया गया था और पहले सत्याग्रही ये पकड़े गए थे। पहले सत्याग्रही जो पकड़े गए थे आचार्य विनोबा भावे थे, दूसरे सत्याग्रही जो पकड़े गए थे जवाहरलाल नेहरू जी थे, तीसरे सत्याग्रही जो पकड़े गए थे वो थे ब्रह्मदत्त, ब्रह्मदत्त ये पकड़े गए थे। तो ये याद रखने वाला पार्ट है, ठीक है। चलिए जी, आंसर नंबर सी। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलो। और ये जो ब्रह्मदत्त वाला क्वेश्चन मैंने करवाया ना, इस बार ये शायद बिहार पीसीएस में पूछा गया था, पता नहीं उड़ीसा पीसीएस में पूछा गया था, जहां पे भी पूछा गया था पूछा गया था। हम्म, बताइए बताइए, शाबाश। चलिए अगला आंसर बताइए। डायर्नल टेम्परेचर डिफरेंस मैक्सिमम कहां पे है? डे टेम्परेचर मैक्सिमम कहां पे होता है? जैसे दिन के टाइम पे गर्म, रात के टाइम पे ठंडा, और ये देखने को मिलता है हमें डेजर्ट कंडीशन में, क्योंकि जो सैंड है, मिट्टी है, उसकी जो स्पेसिफिक हीट होती है, विशिष्ट उष्मा, स्पेसिफिक हीट, और वो क्या होती है? लो, लो स्पेसिफिक हीट होती है, जिसके कारण जो है डायर्नल डिफरेंस जो है आपका बढ़ जाता है। तो आंसर नंबर क्या बनेगा? E is the correct answer, answer number A, desert. और हमारे इंडिया में डेजर्ट कौन सा है? थार।
अगला बताओ, ये क्वेश्चन मैं अभी आज आपसे डिस्कस कर चुका हूं। जुडिशियल रिव्यू का बात बताई थी मैंने ऑप्शन में, जुडिशियल रिव्यू, रिवाइजरी जुरिस्डिक्शन, ये दोनों मैंने आपको बताए थे। बस इसका आंसर हम पिक करेंगे, US is the correct answer. Clear? और US is the correct one. US से हमने फंडामेंटल राइट्स, प्रियम्बल का concept, written constitution, independence of judiciary, ये सब कॉन्सेप्ट हमने लिए हैं। यूके से हमने rule of law, bicameral legislature, writ word, parliamentary form of the government, bicameral legislature यहां से लिए हैं। कनाडा फेडरेशन विद स्ट्रॉन्ग सेंटर लिया है। आयरलैंड डीपीएसपी से हमने यहां से बोरो किए हैं। तो answer number A is the correct answer, answer number A. चलिए अगला आंसर बताइए। स्वामी विवेकानंद जी ने शिकागो यूनिवर्सिटी में वर्ल्ड रिलीजियस पार्लियामेंट में संबोधित किया था कब? और यहां पे इन्होंने संबोधित करते हुए बोला क्या था? इन्होंने बोला था Indians and Americans are brother and sister, ये वर्ड यूज किए गए थे। और ये कौन है? 1893 में शिकागो यूनिवर्सिटी में गए थे। स्वामी विवेकानंद जी जो हैं, इनका ओरिजिनल नेम क्या है? नरेंद्रनाथ दत्ता। नरेंद्रनाथ दत्ता है। और इनको विवेकानंद का जो टाइटल दिया था अजीत सिंह ऑफ खेतरी ने टाइटल दिया था, ये वाला पॉइंट समझ आया। और विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है 12 जनवरी को, जिस दिन हम सेलिब्रेट करते हैं नेशनल यूथ डे के नाम से सेलिब्रेट करते हैं। याद रखने वाला पार्ट है ये वाला भी, क्लियर। और अगर हम बात करें, विवेकानंद जी ने रामाकृष्ण मिशन स्टार्ट किया था अपने गुरु जी के नाम पे, जिनका नाम था रामा परम, रामाकृष्ण परमहंस। रामाकृष्ण परमहंस जी का ओरिजिनल नेम है गदाधर चट्टोपाध्याय, जो कि दक्षिणेश्वर, दक्षिणेश्वर कलकत्ता में काली माता के मंदिर में पुजारी थे। पॉइंट समझ आया? ऐसा क्वेश्चन बंगाल में पूछा गया था तो मैंने इसलिए बता दिया आप लोगों को। किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इनका ओरिजिनल नेम तो चलो पूछा जाता है कि क्या है, गदाधर चट्टोपाध्याय इनका ओरिजिनल नेम है। आगे भी पूछ लेते हैं ये कौन थे, क्या करते थे। दक्षिणेश्वर टेम्पल कलकत्ता जो काली माता का मंदिर है वहां पे पुजारी थे ये। तो ये क्वेश्चन पेपर में कहीं से भी पूछे जा सकते हैं, समझ आया? तो आंसर नंबर सी, 11 सितंबर 1893। चलिए अगला आंसर बताइए, अगला बताइए, किडनी डिजीज जो होती है वो किस पॉल्यूटेंट के कारण देखने को हमें मिलती है? देखिए किडनी की अगर मैं बात करता हूं, इसका स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या है? नेफ्रॉन। और यहां पे जो ब्लड प्लाज्मा होता है आपका, वो होता है फिल्टर, और उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। प्राणस्पंदन के नाम से उसको जाना जाता है, प्राणस्पंदन। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को। किडनी जो है एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन में किडनी तो है ही है, लीवर भी आता है, समझ आया, और आ, स्किन भी आता है, और आपका लंग्स भी आता है। तो ये जो है आपके क्या है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन देखने को हमें मिलते हैं। क्लियर? तो ये आपकी डिजीज है, तो आंसर इसमें क्या बनेगा? किडनी डिजीज जो होगी वो किस पॉल्यूटेंट के कारण देखने को आपको मिलेगी? वो बनती है। अब आप एक चीज देखो, इसका आंसर बताओ क्या बनेगा।
बताओ बताओ बताओ, मैंने बताया हुआ है क्वेश्चन है आपको जी, बिल्कुल कैडमियम के कारण। Answer number A is the correct answer. Cadmium से जो डिजीज हो जाती है वो इटाई इटाई डिजीज हो जाती है, क्लियर। अच्छा एक और याद बताता हूं, किडनी के अंदर जो स्टोन बनते हैं, पत्थर, पत्थरी जिसे हम कहते हैं, वो बनती है कैल्शियम ऑक्सलेट की, ठीक है, याद रखें। आयरन, अच्छा बोरोन और कैडमियम रॉड यूज करी जाती है न्यूक्लियर रिएक्टर में, ये याद रखना। और आयरन की बात करूं, आयरन की अगर मैं बात करता हूं, हेमेटाइट और हेमेटाइट, लेमेनाइट, साइड्राइट जो है आपका hematite, limonite, siderite, iron pyrite, magnetite, ये और हैं। आयरन पायराइट जो होती है इसे हम क्या कहते हैं, फूल्स गोल्ड के नाम से जानते हैं, जिसका सिंबल होता है F E S to होता है, क्लियर। कोबाल्ट की बात करता हूं, विटामिन बी ट्वेल्व में देखने को हमें मिलता है कोबाल्ट, जिसे हम क्या कहते हैं, साइनोकोबालामिन, जिसकी कमी से अनीमिया हो जाता है, मेगालोब्लास्टिक अनीमिया देखने को हमें मिलता है, क्लियर। और कोबाल्ट की बात करें, कोबाल्ट की बात करें, कोबाल्ट को कोबाल्ट 60 जो है कैंसर ट्रीटमेंट में इस्तेमाल किया जाता है, क्लियर। और कार्बन नेचुरल देखने को हमें मिलता है नेचुरली, तो answer number A is the correct answer, cadmium. चलिए जी अगला आंसर बताइए, अगला क्वेश्चन बताइए। इनमें से इमेजिनरी लाइंस बताइए जहां पे सेम लेवल ऑफ रेनफॉल देखने को हमें मिलती है। सेम लेवल ऑफ रेनफॉल हमें देखने को मिलती है, उस चीज को क्या कहते हैं? देखिए जो कंटूर लाइंस होती हैं, अगर हम अबव द सी लेवल की बात करें या बिलो सी लेवल की बात करें, जहां पे भी दो इक्वल हाइट हो जाएंगी तो उसको हम क्या कहेंगे, दैट इज कंटूर लाइन कहेंगे। आइसोबाथ की बात करें तो वो होती है डेप्थ, कितनी आपकी डेप्थ है वहां पे, क्लियर। दो एरिया जहां पे डेप्थ सेम हो। आइसो हाइट की बात करें तो रेनफॉल का बात आएगी, तो आंसर नंबर सी। आइसो बार की बात करें तो प्रेशर की बात आएगी यहां पे, तो आंसर नंबर क्या बनेगा, C is the correct answer, iso height. Ji answer number C is the correct one, iso height. समझ आ गया आप लोगों को? करें आगे, चलो <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, शाबाश। क्रस्ट और मेंटल के बीच में जो आपकी बाउंड्री है वो कौन सी होती है? अर्थ क्रस्ट और मेंटल के बीच में जो बाउंड्री होती है वो कौन सी बाउंड्री होती है? इस क्वेश्चन को समझने के लिए मैं हमेशा आपको ट्रिक बताता हूं करना कैसे होता है क्वेश्चन। इसको ऐसे सर्कल बनाओ, ये तीन बनाओ, क्रस्ट, मेंटल एंड कोर, ये तीन हिस्से होते हैं, ठीक है। ये इसको डिवाइड कर लो ऐसे, इसको ऐसे डिवाइड कर लो, इसको ऐसे डिवाइड कर लो। ये अपर क्रस्ट, ये inner crust, upper mantle, lower mantle, outer core, inner core, clear. तो ये कोर में तो होता है आपका निफे वाला पार्ट, यानी कि निकल और आयरन वाला पार्ट, और क्रस्ट में होता है सियाल और सीमा, that is silicon aluminium, silicon magnesium, ये देखने को मिलता है, क्लियर। और इसका शॉर्टकट याद करना है आप लोगों को, कैसे लाइनों को कैसे याद करना है, C M R good leaders. मैं हमेशा आप लोगों को बताता हूं जो मेरे से पुराना पढ़ते आए हैं, तो कैसे करना है ये लाइनों से सी एम आर, पहला पहला वर्ड उठाना है हमने, जी और L, C M R good leaders. तो इसका मतलब क्या बनेगा, Conrad discontinuity, Mohorovic discontinuity, Repetti, Gutenberg, Lehmann. आप लोगों को अगर नाम भी ना लेने आते हुए तब भी आप आंसर निकाल देंगे किसके किसके बीच में देखने को हमें मिल रही है। पॉइंट समझ आया? तो इन्होंने बोला था क्रस्ट और मेंटल के बीच में, तो क्रस्ट कहां पे है? ये है क्रस्ट, ठीक है। मेंटल कहां पे है? ये वाली मेंटल है। क्रस्ट और मेंटल में डार्क लाइन ये वाली है, तो उसमें कौन सी आ गई? एम। तो अगर पेपर में ये कुछ क्वेश्चन पूछ लेता, ये बताइए अपर क्रस्ट और इनर क्रस्ट में कौन सी है, तो आपका आंसर बन जाता कॉनराड डिसकंटिन्यूटी। पॉइंट समझना, समझना ये चीज। तो इसका आंसर क्या बनेगा आपका? मोहोरोविक डिसकंटिन्यूटी बनेगा। तो answer number one is the correct one. समझ आया तुम्हें? हैं? जा बस हवा में सर, बस बस हो गया सर, हाँ कर दो, ये टिक कर दो, वो कर दो, हैं? <laughs> चलो, बैरोमीटर वाज इन्वेंटेड बाय, बताइए बताइए, बैरोमीटर को किसने इन्वेंट किया था? बैरोमीटर जो यंत्र है आपका, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मापने वाला यंत्र है, ठीक है, और इसको इन्वेंट किया था टॉरिसेली ने, टॉरिसेली ने। और प्रेशर को जो मापने वाला यंत्र होता है उसकी जो यूनिट होती है वो होती है बार, ठीक है, number one pascal newton per metre square, ये आपकी यूनिट्स होती हैं। बैरोमीटर की रीडिंग एकदम से नीचे गिर जाए तो तूफान आएगा, नीचे नीचे धीरे धीरे गिर रही है तो क्या होगा? रेनफॉल। और अगर धीरे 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 ऊपर उठ रही है तो आसमान साफ, क्लियर वेदर। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? तो आंसर इसमें क्या बनेगा आपका? ए, दैट इज टॉरिसेली। चलो जी अगला क्वेश्चन बताइए, अगला क्वेश्चन बताइए।
Some Buddhist rock cut caves are called chaityas while the others are called vihar. ठीक है, what is the difference between the two? चैत्य और विहार में जो डिफरेंस है वो क्या है, और चैत्य और विहार होते क्या हैं, ये क्वेश्चन है। चैत, मैं इस क्वेश्चन को समझने के लिए, याद करने के लिए मैं कैसे याद करता हूं वो बता देता हूं। चैत्य मतलब चिंतन करना, चिंतन कहां पे होता है? मंदिरों में बैठ के, तो that means religious hall are called chaityas. Vihar, vihar आपने सुना होगा ना, सरस्वती विहार, लक्ष्मी विहार, निर्माण विहार, ये विहार, वो विहार, कितने विहार हैं वहां पे, क्या है, घर हैं लोगों के। पॉइंट समझ आया? तो वो घर क्या है, रेजिडेंशियल हॉल। तो इसका मतलब क्या हुआ, चैत्य मतलब चिंतन मतलब रिलीजियस हॉल और विहार मतलब रेजिडेंशियल हॉल्स। क्लियर? तो इसका देख लो जी आंसर क्या बनेगा। चैत्य जो है वो प्लेस ऑफ वर्शिप है और चैत्य जो है आपका दैट इज ड्वेलिंग प्लेस है, नहीं, चैत्य जो है आपका वर्शिप का प्लेस है और विहार जो होता है वो रहने का प्लेस होता है। तो आंसर इसमें क्या बनेगा, B is the correct answer, answer number B. समझ आया तुम्हें? समझ आ गया? <laughs> हाँ चलिए जी, एक बच्चे ने लिखा, एक बच्चे ने लिखा मयूर विहार, मुझे एक मूवी याद आ गई, तनु वेड्स मनु की, तनु वेड्स मनु, हाँ, अरे वो वो तो वहां रहते थे, वो वहां रहते थे, मयूर विहार में रहते थे, तो एकदम से याद आ गया मुझे। चलिए <laughs> अगला बताइए, which one of the following statement is correct? इनमें से कौन सा कथन जो है आपका सही है? Yes, you are a good question, but your question hurts me. Yes बताइए जी, इनमें से कौन सा कथन सही है? आ जाइए फटाफट आंसर बताइए। In India the same person can not be appointed as a governor for two or more states at the same time. गलत पॉइंट है ये, ठीक है, क्योंकि हर एक पर्सन को दो या दो से ज्यादा स्टेट्स का कॉमन गवर्नर बनाया जा सकता है, क्योंकि इसका जो आपका अमेंडमेंट था सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1956 में बोला गया था। दूसरा आ जाओ, द जजेस of the high court in India are appointed by the governor. नहीं, जो राष्ट्रपति द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, कंसल्ट किया जाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से और गवर्नर ऑफ that स्टेट से कंसल्ट किया जाता है। और जो जजेस होते हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो तो आपके राष्ट्रपति द्वारा ही अपॉइंट किए जाते हैं। तो दूसरा स्टेटमेंट भी आपका गलत हो गया। No procedure shall let down in the constitution of India for removal of a governor of his or post. बिल्कुल सही पॉइंट है ये, क्योंकि गवर्नर तब तक रहेंगे जब तक राष्ट्रपति चाहेंगे। पॉइंट समझ आया? In the case of union territory having a legislative setup, the chief minister is appointed by the lieutenant governor on the basis of majority support. गलत, राष्ट्रपति द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। तो आंसर नंबर क्या बनने वाला है इसका? C is the correct one. Yes, C option. अगला बताइए, अगला बताइए। With reference to the Indian history, the members of the Constitution Assembly from the provinces were, जो हमारे प्रांत हैं आपके प्रांतों में जो हमारे प्रांतों की जो संवैधानिक असेंबलियाँ हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है आपकी, उसके जो मेंबर्स हैं वो कहां से अपॉइंट किए जाते हैं? तो ये क्वेश्चन है आपका। पॉइंट बताइए जी, फटाफट आंसर बताइए जी। कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के अंतर्गत जो है आपके 389 मेंबर्स हैं, और मैंने आपको बताया ये टोटल मेंबर्स की बात है। 15 महिलाएँ थी, 9 दिसंबर 1946 से स्टार्ट किया गया था, 26 नवंबर उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ उनचास को कंप्लीट हो गया था, 26 नवंबर आपका कॉन्स्टिट्यूशन डे कहलाया गया है। सब चीजें ये देखने को आपको मिलती हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं यहाँ पे मेंबर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के जो लोग थे आपके, वो अपॉइंट किए गए थे, और वो अपॉइंट कहां से किए गए थे? वो इनडायरेक्ट इलेक्शन द्वारा किए गए थे। इनडायरेक्ट इलेक्शन का मतलब जो चुने हुए लोग थे वो आगे लोगों को चुन रहे थे, तो that means elected by the elected members of the provincial assembly. Point समझ आया? तो आंसर नंबर सी, जो प्रांतीय विधानसभा के द्वारा निर्वाचित किए हुए लोग थे वो उनको अपॉइंट कर रहे हैं, तो answer number C is the correct answer. Not nominal, is it's indirectly elected by the provincial legislative assemblies. तो answer number C is the correct one, answer number C. चलिए अगला आंसर बताइए जी। Which chemical law proposes that soft drinks and soda bottle are sealed under high pressure to increase the solubility of the carbon dioxide? सीधी सी बात है, सॉफ्ट ड्रिंक्स और सोडा बॉटल जो है वो हाई प्रेशर के अंदर सील करी जाती हैं और वो इंक्रीज करी जाती है सॉल्युबिलिटी ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड की। तो ये कौन सा लॉ बताता है? तो ये लॉ कौन सा है आपका? हेनरीज लॉ। पॉइंट समझ आया? तो आंसर नंबर क्या बनेगा? बी ऑप्शन बनेगा करेक्ट आंसर। हेनरीज लॉ ये हमें बताता है। क्लियर? ओम्स लॉ की अगर मैं बात करता हूं, सारे लॉ याद नहीं करने होते वैसे तो। V is equal to I R का फिनोमिना इसने हमें बताया था कि वोल्टेज जो है किसके ऊपर डिपेंड करती है, जितना आप करंट फ्लो करेंगे उसमें। और डाल्टन्स लॉ क्या कहता है, टोटल प्रेशर जो होता है वो इंडिविजुअल प्रेशर के इक्वल होता है अगर हम इसको जो है एड ऑन कर दें तो, मतलब ये वाली चीज है। तो answer number B is the correct answer, Henry's law. अगला बताइए Next question is, on the planet Earth, most of the fresh water existed as the ice caps and glacier. Out of the remaining fresh water, the largest proportion. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, फ्रेश वाटर जो है आइस कैप्स और ग्लेशियर से आता है। यहां पे देख लेते हैं ऑप्शन में, यहां पे फ्रेश वाटर जो है ढाई परसेंट है, जिसमें से सारा पानी जो तो ग्लेशियर और आइस कैप से आता है, जो दूसरे नंबर पे किसका आता है, ग्राउंड वाटर से आता है, ये देखने को हमें मिलता है। तो क्वेश्चन ही ये था आपका कि आपका फ्रेश वाटर सबसे बड़ा परसेंटेज किसका है, तो वो हमने याद ही कर लिया, that is ground water and ice cap. तो आंसर इसमें क्या बनेगा, C is the correct answer, answer number C. Yes, बिल्कुल सही ऑप्शन, आंसर नंबर सी। और फ्रेश वाटर की अगर मैं बात करूं तो ढाई परसेंट है हमारा धरती के ऊपर। फ्रेश वाटर लेक कौन सी है हमारे इंडिया में, वुलर लेक, जो कि जम्मू कश्मीर में देखने को हमें मिलती है। तो answer number C is the correct answer. ये फ्रेश वाटर है, ये ग्लेशियर आइस कैप, उसके बाद ग्राउंड वाटर। चलिए जी अगला क्वेश्चन बताइए, अगला क्वेश्चन बताइए। National income of a country for the given period is equal to the, national income of a country for a given period is equal to the, क्या होता है? भारत देश में जो नेशनल इनकम होती है वो किसके द्वारा, किसकी इक्वल होती है? नेशनल इनकम मतलब एनआई, पॉइंट समझ आया? और इसको हम और क्या कहते हैं, NNP at factor cost, net national product at factor cost कहा जाता है। और फैक्टर कॉस्ट का मतलब चार फैक्टर से होता है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप। ये चार चीजों से होता है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप से होता है। Point clear, NNP at factor cost. तो ये है आपकी नेशनल इनकम। तो नेशनल इनकम जो गिवन पीरियड की होती है वो किसके बराबर हो जाती है, तो वो बराबर हो जाती है money value of the final goods and services produce. जो आपकी मनी वैल्यू है, जो चीजें आपने बनाई है, गुड्स बनाई है, सर्विसेज बनाई है, उसके इक्वल हो जाती है, जो भी वैल्यू हो जाएगी। तो answer number D is the correct answer. Money value of the, yes, money value of the final products, final money value of the final goods and services produced. तो answer number D is the correct answer, answer number D ji, answer number D is the correct answer, answer number D. चलिए जी अगला आंसर बताइए। During the occurrence of the thunder and lightning, जाने कि जब बिजली गड़गड़ाहट होती है और बादल गड़गड़ाहट करते हैं, जब बिजली होती है ऐसे लशकती है, पंजाबी में लशकती कहते हैं, ठीक है, जो भी आपकी भाषा में कहते हैं। तो बात यहाँ पे ये है कि पहले हमें कौन सा दिखाई देता है। देखिए सीधी सी बात है, इस क्वेश्चन को समझने के लिए थंडर मतलब आवाज आना, तो आवाज जो है आपकी अप्रोक्सीमेटली जो है 332 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से एयर में आती है, और लाइटनिंग की स्पीड जो है, लाइट की स्पीड है three into ten raise to power eight metre per second speed है, और किलोमीटर में अगर बात करें तो ten raise to power five kilometre per second है। तो यहां पे हमें सबसे पहले क्या दिखेगा, लाइट दिखेगी और आवाज बाद में आएगी। क्लियर? तो दैट मींस यहां पे क्या आएगा, yes, lightning is seen before the thunder is heard. Answer number D is the correct answer, answer number D. Yes, answer number D is the correct one.
चले आगे बढ़ते हैं। Next question is, with reference to the period of Indian freedom struggle, which of the following was war recommended by the Nehru report? इनमें से कौन सी जो चीज है रिकमेंडेड करी गई थी, नेहरू रिपोर्ट द्वारा रिकमेंड करी गई थी। यहाँ पे पॉइंट समझ आया। और नेहरू रिपोर्ट जो आई है आपकी, उसमें 1928 में आई थी, और नेहरू यहाँ पे कौन है, मोतीलाल नेहरू से नाम है इनका जुड़ता है। अब बात यहाँ पे ये आ जाती है कि मोतीलाल नेहरू की जो ये रिपोर्ट थी इसमें कौन सी चीज गिवन नहीं थी, गिवन थी, गिवन थी पूछा है। हाँ, करेक्ट आंसर बताने कौन सी थी। कंप्लीट इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया, गलत, इन्होंने कंप्लीट इंडिपेंडेंस नहीं बोली थी, इन्होंने डोमिनियन स्टेटस हमें बोला था, मतलब हमने बोला था डोमिनियन स्टेटस का, तो पहला पॉइंट गलत हो गया। जब पहला पॉइंट गलत हो गया तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, सीधा आंसर क्या बन गया, बी। तो पेपर में जब ऐसे क्वेश्चन होते हैं जहां पे आपको पता नहीं है, लॉजिक लगाना होता है, तो लॉजिक ऐसे लगते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा second and third only is the correct one. Joint electorate for reservation of seat for minority, ये सही है। Provinces of fundamental right, yes, fundamental right की पहली बार बात यहां पे करी गई थी, तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है आपका, answer number B is the correct one, answer number B. चलिए अगला आंसर बताइए। यस यस, शाबाश। अगला बताइए, Which one of the following groups of the item is, is included in the Indian foreign exchange reserve? जो हमारा भारत का एक्सचेंज रिजर्व होता है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, जो आरबीआई के पास है, जो आरबीआई के पास होता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास होता है, उसमें हम क्या-क्या चीजें लेके चलते हैं। देखिए उसमें दो तरीके की चीजें होते हैं। जो हमारा मिनिमम रिजर्व है वो 200 करोड़ रुपए का होता है, जिसमें 115 करोड़ और 85 करोड़। <clears throat> 115 करोड़ का क्या है, गोल्ड, जिसे हम हार्ड करेंसी के नाम से जानते हैं। 85 करोड़ की क्या होती है, फॉरेन करेंसी, जिसमें आपका यूएस का डॉलर होता है, ठीक है, और यूके का पाउंड स्टर्लिंग, जापान का येन होता है, चाइना का युआन और रेनमिनबी जिसे हम कहते हैं वो होता है, और एक कौन सी कंट्री रहेगी, यूरोपियन यूनियन का यूरो होता है। ये हो गया। और छठा होता है आईएमएफ। आईएमएफ की करेंसी होती है जिसे हम कहते हैं एसडीआर, स्पेशल ड्राइंग राइट, जिसे हम पेपर गोल्ड के नाम से जानते हैं, जो कि 1969 से आपकी पेपर गोल्ड करेंसी इशू करी गई थी आईएमएफ द्वारा। तो अब देख लो जी क्या चीजें हैं इसमें। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन बनने वाला है, फॉरेन करेंसी एसेट, आरबीआई, ये लोन वाला तो नहीं होगा, foreign currency asset, gold holding and SDR. Yes, answer number B is the correct answer, answer number B. तो answer number B is the correct one. समझ आया आप लोगों को? <clears throat> ये बताइए।
जी। अगला क्वेश्चन बताइए। इट्स थुडियुरुलीपारा, थोड़े से नाम टेढ़े हैं ना। ये हिल स्टेशन जो है आपका, ये बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट है जो कि लोकेटेड है कौन सी स्टेट में? ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है ये हिल? यस बताइए फटाफट, बताओ बताओ बताओ। बिल्कुल बिल्कुल सही, ये है केरला में। Answer number D is the correct answer. Kerala में वेम्बनाद, अष्टमुडी, ये जो है आपकी वेटलैंड्स हैं, और एक और था वेम्बनाद, अष्टमुडी, बता सकते हैं और क्या था? एक और है यहाँ पे शस्तम कोटा, शस्तम कोटा। ये लेक्स जो हैं आपकी, ये तीनों की तीनों जो हैं वेटलैंड्स हैं यहाँ पे। और केरला में मोनाजाइट सैंड है जहां पे आपका थोरियम देखने को हमें मिलता है, स्पाइस सिटी के नाम से हम इसको जानते हैं। और नेचुरल रबड़ सबसे ज्यादा यहाँ पे प्रोड्यूस होती है। नेचुरल रबड़ आती है लेटेक्स ऑफ द प्लांट से देखने को मिलती है। नेचुरल रबड़ को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए सल्फर डाला जाता है और उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, वल्कनीकरण और वल्कनाइजेशन ऑफ रबड़ के नाम से जानते हैं। पॉइंट समझ आया? तो answer number D is the correct one, answer number D समझ आया आप लोगों को? तो आंसर नंबर डी केरला। अगला बताइए, आईएमएफ के बारे में बताना है कि इनमें से कथन कौन सा सही है। Yes, regarding the International Monetary Fund which of the following is a correct one. देखिए आईएमएफ की अगर मैं बात करता हूं तो ये क्या करते हैं, balance of payment crisis country को, जो इनके मेंबर नेशन होते हैं उनको शॉर्ट टर्म के लिए लोन प्रोवाइड करते हैं, पहली बात तो। और वर्ल्ड बैंक जो होता है ना वो लॉन्ग टर्म के लिए लोन प्रोवाइड करता है जो अपने मेंबर नेशंस होते हैं। और आईएमएफ जो होती है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक की रिपोर्ट भी हमें प्रोवाइड करती है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक का मतलब समझ गए कि हाँ मतलब पूरे संसार की जो इकोनॉमी है वो कैसे दिख रही है हमें। पॉइंट समझ आया? तो अब क्वेश्चन देखिए, it can grant to any country loan, नहीं, डेवलप कंट्री नहीं, yes it only the member nation, ये सिर्फ और सिर्फ मेंबर नेशन को ही लोन प्रोवाइड कर सकती है। तो answer number C is the correct answer. Yes, 1944 में जो है कॉन्फ्रेंस हुई थी, 45 में सॉरी आपकी, दैट इज द कौन सी कॉन्फ्रेंस हुई थी, ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस, जहां पे आईबीआरडी और आईएमएफ बने थे। ध्यान रखना वॉशिंगटन में हुई थी, दोनों के हेडक्वार्टर वॉशिंगटन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, अगला क्वेश्चन बताइए फटाफट।
इनमें से कौन से ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो कि बायो फर्टिलाइजर्स हैं? इनमें से कैसे कौन से ऐसे कौन से ऑर्गन हैं जो कि आपके बायो फर्टिलाइजर्स देखने को हमें मिलते हैं? यस बता सकते हैं आप लोग। बायो फर्टिलाइजर्स, अगेरिकस तो मशरूम है, खाया जा, सॉरी अगेरिकस तो मशरूम है, स्पायरोगायरा एल्गी है आपकी, यस पॉन्ड्स वगैरह में देखने को मिलती है, लेकिन जो नॉस्टॉक है दिस इज द आपका बायो फर्टिलाइजर। सो आंसर इसमें क्या बनेगा? B, B option is the correct answer. दूसरा ही ऑप्शन आपका सही है ओनली। यस जी, answer number B, that is Nostoc. Nostoc Anabaena nitrogen bio fertilizers भी हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करने में मदद करते हैं। राइजोबियम प्लांट के अंतर्गत जो है लेगुमिनस प्लांट जो होते हैं राइजोबियम, उनके अंदर बैक्टीरिया ये रहता है। So all these are very important point. समझ आया? चलिए अगला आंसर बताइए। The constitutional 73rd amendment act 1992, 1992 which aims at the promoting the Panchayati Raj institution in the country provides for which one of the following। मतलब 73rd अमेंडमेंट एक्ट जो है आपका, जिसमें हम 11 शेड्यूल की बात करते हैं, यहाँ पे पार्ट 9 की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे पंचायत की बात आती है, यहाँ पे 29 सब्जेक्ट हैं, 29 सब्जेक्ट हैं जहां पे पंचायत की बात करी जाती है। अब बात यहाँ पे ये आती है तो यहाँ पे किस चीज को प्रमोट करने की बात करी जाती है? Number 1, the constitution of the district planning committee. जो डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटीज हैं तो वो इसको बात करते हैं, ये गलत है। डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी जो होती है आपकी किसके अंतर्गत आएंगी? म्युनिसिपैलिटी के। तो म्युनिसिपैलिटी के लिए तो कौन सा अमेंडमेंट था आपका? सेवेंटी फोर्थ वाला था, नंबर 1। तो ये तो आपका गलत हो गया। State election commission to conduct the all panchayat election, ये आपका ऑप्शन सही है। इस क्योंकि पंचायत की बात करिए, क्योंकि ये करवाते हैं। Establish the state finance commission, ये भी आपका ऑप्शन सही है। तो मतलब दूसरा और तीसरा ऑप्शन आपके बिल्कुल सही है, पहला ऑप्शन आपका गलत है। Clear? Answer number B is the correct one, answer number B. चलिए अगला आंसर बताइए, अगला बताइए। ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। The lowering of the bank rate by the RBI leads to, देखिए सीधी सी बात है कि जब बैंक रेट आपका कम हो जाए तो उससे क्या होगा? बैंक रेट का मतलब क्या होता है? जिस रेट के ऊपर आरबीआई जो होती है कमर्शियल बैंक को लोन प्रोवाइड करती है लॉन्ग टर्म के लिए कमर्शियल बैंक्स को। समझ आया? अब एक चीज बताओ, जब रेट लो हो जाएगा, रेट लो हो जाएगा तो आरबीआई क्या कर सकती है? आर जब रेट लो हो जाएगा तो बैंक्स क्या करेंगे? ज्यादा से ज्यादा लोन मांगेंगे और ले लेंगे। बैंक्स के पास ज्यादा लोन आ जाएगा, अगर बैंक्स के पास ज्यादा लोन आएगा वो कहां पे जाएगा? मार्केट में जाएगा, क्योंकि सस्ते दाम पे हम मार्केट में लोन दे रहे हैं। तो इसका मतलब ये कौन कर रहा है? आरबीआई कर रहा है, क्योंकि सारी मॉनेटरी पॉलिसी का खेल है यहाँ पे।
अगर आरबीआई ने छूट दे रखी है, पैसे दे रखे हैं मार्केट में लेके आने के लिए, जैसे मैंने वो क्वेश्चन बताया था आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ लिंक करके बताया था, वही क्वेश्चन आपका बैंक के साथ लिंक करके भी हो जाएगा। जब आरबीआई ने रेट कम कर दिए तो इसका मतलब क्या हुआ, तो पैसा मार्केट में जाना जा रही है। पैसा मार्केट में जाएगा कैसे, बैंकों के थ्रू जाएगा। बैंकों ने लो रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर पैसा मार्केट में देना स्टार्ट कर दिया, जिससे क्या होगा, लोगों को काम मिलेगा, बिजनेस मिलेगा, इन्वेस्टमेंट होगी, ग्रोथ होगी, डिमांड होगी, इन्फ्लेशन होगी। पॉइंट समझ आया? वही कॉन्सेप्ट वही चलेगा। तो इससे ये क्या होगा, इससे क्या होगा, इससे जो है आपकी लिक्विडिटी ज्यादा होगी या कम होगी? More liquidity in the market. Liquidity का मतलब क्या होता है? लिक्विडिटी का मतलब होता है ऐसी कोई भी चीज जो कैश में तब्दील हो जाए, तो that is more liquidity in the market. और एक चीज मैं आपको बता दूं, which is the most liquid asset, cash. Cash is the most liquid asset. अगर आपके पास पांच सौ रुपए का नोट है, अगर आपके पास पांच सौ रुपए का नोट है और किसी से खुला लेने चले जाओ दुकानदार के पास, तो तुरंत दे देगा आपको सौ सौ के, पचास पचास के, जो भी आप चाहिए। पॉइंट समझ आया? तो मोस्ट लिक्विड एसेट कौन सा हो गया, that is cash. Cash liquid क्यों? क्योंकि इसको किसी को भी दिया कोई भी पैसा आपको मिल जाएगा। Point clear. अगर आप सोना चाहें, सोना मतलब गोल्ड, सोना मतलब सोना नहीं, गोल्ड, गोल्ड भी आपका क्या है, मोर लिक्विड एसेट में आता है। ध्यान रखिए, बॉन्ड, शेयर वगैरह ये सारे लिक्विड एसेट्स में आते हैं। तो यहां पे इससे क्या हो जाएगा, लिक्विड एसेट मार्केट में आ जाएगा, लिक्विडिटी पैसा यानी कि मार्केट में बढ़ जाएगा। एक चीज आपको और बताता हूं, अगर आरबीआई ये पैसे कम कर रहा है, मतलब रेट को कम कर रहा है, अगर आरबीआई रेट कम कर रहा है, मार्केट में फ्लो पैसा करवा रहा है, तो ये आरबीआई की कौन सी पॉलिसी है? This is called expansionary money policy, this is called loose money policy, this is called expansionary loose. और uh, एक तो एक्सपेंशनरी होता है, एक लूज होता है, एक और एक, एक वर्ड और होता है। बताओ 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 फटाफट। एक्सपेंशन, एक्सपेंशन करना, लूज मतलब खुले छोड़ रखे हैं, पैसे ले जाओ। एक और होता है, बताओ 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 कौन सा होता है? Loose money policy, expansionary money policy, एक और होता है जो मैं हमेशा आपको बताता हूं। लूज हो गया, लूज, उधर tight money policy, expansionary, contractionary, dear, और इधर yes cheap money policy, cheap money policy. Point समझ आया? ये इसका मतलब क्या है? Loose money policy, cheap money policy, expansionary money policy, ये रेट जो है वो कम हो रहे हैं, ये आरबीआई कर रहा है। अगर ये काम आरबीआई कर रहा है तो इसका मतलब मार्केट में पैसा फ्लोट कर रहा है। पॉइंट समझ आया? तो आंसर इसमें क्या बनने वाला है? Answer number A is the correct one, answer number A.
So I hope guys आप लोगों को ये क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप मेरे पेड कोर्सेज के थ्रू पढ़ना चाहते हैं तो आप हर घर शिक्षा कैंपेन के अंतर्गत पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिसमें आपको मेरे कोर्स जस्ट 499 रुपीज में आपको मिलेगा एक साल की वैलिडिटी के साथ, मात्र 499 में। आपको कोड लगाना है वी आई पी फोर नाइनटी नाइन। ये कोर्स, अ, कोड लगाएंगे तो 499 में कोर्स मिल जाएगा। ये कोर्सेज कौन से हैं? 10,000 एमसीक्यू कोर्स और GS course. 10,000 MCQ course में chapter wise topic wise MCQ हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, UPPCS के एक्सपेक्टेड क्वेश्चन मैंने लास्ट ईयर बनाए थे वो हैं, और इस साल जो भी आएंगे वो भी मैं इसके अंतर्गत डालूंगा। मॉक टेस्ट है, तो सब बहुत कुछ है यहाँ पे पढ़ने को, तो आप पढ़ सकते हैं। GS कोर्स हमारा एक टॉपिक वाइज थ्योरी कोर्सेज हैं, तो यहां से आप ले सकते हैं। इनके लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएंगे। अदरवाइज आपको करना क्या है, StudyIQ ऐप और वेबसाइट डाउनलोड करनी है। जैसे आप करेंगे तो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, एंड में नजर आएगा आपको जाके डॉक्टर विपन गोयल कोर्सेज। जैसे दिखेंगे आपको ये सारे कोर्सेज नजर आ जाएंगे। कोड लगा लेना वी आई पी फोर नाइनटीन है तो आपको कोर्स मिल जाएगा। अदरवाइज आपको इन डिफरेंट सोशल मीडिया के ऊपर भी आप मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको टेलीग्राम चैनल यहाँ पे 100% यहाँ पे ज्वाइन करना है, क्योंकि यहाँ पे ही सारे लेक्चर्स, पीडीएफ वगैरह एनीथिंग जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है सबसे पहले यहाँ पे शेयर किया जाता है। बाकी आप इन सब के जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। क्लियर? तो ये यहाँ पे ज्वाइन कर लेना। सबके लिंक कमेंट सेक्शन में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आप यूट्यूब से पढ़ना चाहते हैं यूट्यूब से पढ़े, आप जो है पेड कोर्स के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं पेड कोर्स के माध्यम से पढ़े, जैसे पढ़ना चाहते हैं पढ़े, लेकिन पढ़ना जरूरी है। बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करें। और भी बहुत सारे एग्जाम्स आने वाले हैं आपके यूपी के अंदर और भी इंडिया के अंदर बहुत सारे एग्जाम आने वाले हैं, तो पढ़ें, बस मैं आपको यही कहूंगा। और अगर आप पेड कोर्स के माध्यम से पढ़ना चाहते हैं तो ये कोड लगा लेना, आपको 499 में एक साल की वैलिडिटी के कोर्स मिल जाएगा। So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care, bye bye, जय हिंद, थैंक यू सो मच।